आज की सभा में उपस्थित बुलांगीर नगर के सम्माननी नागरिक बंदो मेरे साथ मंच पर उपस्थित मेरे सहयोगी श्री कैलाशवाई आज की सभा क्या बहुत आभरी हूँ कि आप यहां उपस्थित आएं मुझे आ आप से समवात करने का समय मिल रहा है आप सबी से इस बार नयाँ श्रम चाहता हूँ कि बहुत अच्छे से उडिया भाशा नहीं बोल पाता है इसलिए हिंडि में बात करता हूँ मेरे हिंदी सरल आसान होगी आपको समझ में आएगी, ऐसा मेरा विश्वास भारत देश की कथा कहने के लिए मैं आपके बीच में आया हूँ हमारा भारत देश पिछले कुछ वर्षों से बहुत गंभीर समस्याओं में फस गया है और हमारे देश की जो समस्याएं हैं उनका समाधान अगर हम ने नहीं किया तो आने वाले समय में यह देश फिर से विलेशी शक्तियों का गुलाम हो सकता है ऐसी संभावना पूरी तरह से स्वश्ट हो रही है हमारा देश जिर गंभीर समस्याओं और भसा हुआ है उनका समाधान हम समी नागरिक मिलकर कर सकते हैं ऐसा मुझे बार बार पुश्वास होता है पिछले 10-12-15 वर्षों से भारत की समस्याओं के बारे में पिज़करी गंभीर अभ्यास करने के बाद मुझे यह निसकर्ष निकालने में आसानी हुई है कि भारत की सभी समस्याओं का समाधान भारती नागरिक मिलकर कर सकते हैं लेकिन दुर्भागे हमारे देश का ये है कि हमारे भारत की किसी भी एक समस्या का समाधान सरकार नहीं कर सकती है कोई राजकी ये दल, कोई भी राजकी ये फख्ष, कोई भी राजकी ये पार्टी इस देश की किसी भी एक समस्या का समाधान नहीं कर सकते पिछले आजादी के लगवग सक्षक वरशों में हमारे देश में सभी राजनेतिक दलों को सरकार बनने का अवकाश मिला समय मिला लेकिन हमारे देश की समस्याएं दिन पर दिन बढ़ती चली गए गरीबी भयंकर इस देश में एक समस्या के रूप में आई है बेरोजगारी बहुत बड़ी समस्या है महगाई उससे भी बड़ी समस्या है गरीबी की इस्तुती हमारे भारत में इतनी खराब है कि जबी एक सो साथ कोटी एक सो साथ करोड की आबादी वाला भारत देश इसमें चवालीस करोड नागरिक भयंकर गरीबी में रहते है 44 करोड नागरिकों को दो समय खाने के लिए अन उपलब्द नहीं होता है 44 करोड नागरिकों की आमंदनी के बारे में एक छोटी सी जागकारी में आपको देता हूँ वो ये कि भारत में 15 करोड नागरिक इतने गरीब हैं जिनको एक दिन में खर्च करने के लिए 5 रुपय उपलब्द नहीं होता है 10 करोड नागरिकों की गरीबी इतनी अधिक है कि उनको एक दिन में खर्च करने के लिए 1 रुपय उपलब्द नहीं हो पाते और पांच करोड नागरिक तो इरेरोजगारी की स्थुती है मात्र भारत में सरकारी काम करने वाले सरकारी नोकरी करने वाले जो करमचारी है जैसे भारत की सेना में काम करते हैं भारत की राज्जी की पुलिस में काम करते हैं भारत के टेली कम्यूनिकेशन बिभाग में काम करते हैं, रेलवे में, पोस्ट में, भारत के अनेक अनेक सरकारी बिभागों में काम करने वाले करमचारियों की जो आबादी है, जो परिवार हैं, वो लगबग साड़े चार से पांच करोर हैं, मने साड़े चार से पांच करोर परिवार ऐसे हैं, जिनको पूरे बर्ष में कोई न कोई काम है, रोजगार है, बाकी हमारे भारत देश में भ्यंकर बेरोजगारी की स्थतिए है। गरीबी है, बेरोजगारी है, महेगाई इतनी अधिक है इस देश में जिसकी कोई कलपना आप करना चाहें, तो आज से लगबग पंद्रे वर्ष पहले एक लीटर पेट्रोल आप खरीदें बाजार में तो लगबग तीन से सवातीन रुपई का मिलता था आज वही एक लीटर पेट्रोल पचास रुपई का मिलता है पंद्रे वर्ष पहले एक लीटर डीजल खरीदें तो लगवग 2 रुपए के आसपास मिलता था आज वही एक लीटर डीजल 38 रुपए का मिलता है हमारे भारत में आज से 10 से 15 वर्ष पहले नमक जैसी वस्तू 15 से 20 पैसे किलो में मिलती थी आज नमक की कीमत 7 रुपए किलो हो चुकी 15 वर्ष पहले वस्तूओं की जो कीमते होती थी आज उसमें 1000 प्रतिशत से ज़्यादा का बढ़ोतरी हुआ है महगाई इतनी तेजी से इस देश में बढ़ी है सभी वस्तूओं की कीमतें दिन दूनी रात चौगनी बढ़ रही है महगाई बढ़ती है गरीबी बढ़ती है बेरोजगारी बढ़ती है फिर भी हमारे देश की सरकारे कहती है कि हमारा विकास हो रहा है अभी समझने की बात यह है कि ये वास्तम में विकास हो रहा है या भारत विनाश की ओर जा रहा है पिछले कई वर्षों से मैं भारत देश की इनी समस्याओं पर अभ्यास करने का प्रयास कर रहा हूँ कि आखिर महगाई क्यों बढ़ रही है, गरीबी क्यों बढ़ रही है, बेरोजगारी क्यों बढ़ रही है क्यों हमारे समाज में इतनी जादा असुरक्षा बढ़ रही है क्यों हमारे समाज में इतनी जादा वेमनस्तिता बढ़ रही है और क्यों हमारे समाज में इतनी गैर बराबरी बढ़ रही है इन सब समस्याओं पर अध्यन करते समय मैं भारत देश के बहुत सारे विशेशग्यों से मिलता रहता हूँ और उनसे भी पूछता हूँ कि आप बताईए भारत में गरीबी बेरोजगारी बढ़ने का कारण क्या है तो सभी लोग मुझे एक उत्तर देते हैं वो ये कहते हैं कि भारत में गरीबी और बेरोजगारी इसलिए अधिक है क्योंकि यहां की जनसंख्या बहुत अधिक बढ़ रही है पॉपुलेशन बहुत अधिक हो गई है भारत की लोग संख्या बहुत अधिक हो गई है तो मैंने ये जानने की कोशिश की कि भारत की लोकसंख्या अलिक होने से भारत की गरीवी और वेरोजगारी का क्या संबंध है ये समझने के लिए मैंने बहुत सारे दस्तावेज, बहुत सारे डॉकुमेंट से कत्रित किये और उनका अभ्यास करना शुरू किया तो बात जो समझ में आई वो कुछ और है बात ऐसी है कि जब भारत आजाद हुआ 15 अगस 1947 को अंग्रेजों की 250 वर्षों की गुलामी के बाद तो उस समय हमारी जनसंख्या 34 करोड थी और उस समय भारत में गरीवों की संख्या लगबद 4 करोड थी जब भारत की लोक संख्या जनसंख्या 34 करोड थी तब भारत में गरीवों की संख्या लगबद 4 करोड थी अब भारत की जनसंख्या 107 करोड हो गई अर्थार भारतिय जनसंख्या 3 गुनी बढ़ गई लगबद 3 से 3.5 गुनी बढ़ गई तो गरीबों की संख्या भी 3 से 3.5 उनिवर जानी चाहिए अर्थात अभी गरीबों की संख्या 12 करोड होनी चाहिए अगर 107 करोड भारती नागरिक हैं तो लेकिन सरकार के आंकडे बताते हैं कि गरीबों की संख्या 44 करोड है जबकि भारत की संख्या, बारत के लोगों की संख्या 107 करोड है अगर गणित का सीधा सीधा सा कैलिकूलेशन करें Mathematically calculate करें तो बात ये समझ में आती है कि हमारी जनसंख्या 34 करोड से 107 करोड हुई इसका वाने जनसंख्या में 3 से 3.5 गुना व्रत्धी हुई और दूसरे शब्दों में कहें तो तीन सो से साड़े तीन सो प्रतिशत म्रद्धी होई तो गरीबों की संख्या में चार करोड से चवालीस करोड की जो म्रद्धी है वो तो ग्यारे गुनी हो गई माने ग्यारे सो प्रतिशत हो गई जनसंख्या बढ़ी है 350 प्रतिशत और गरीबी बढ़ गई 1100 प्रतिशत जनसंख्या बढ़ गई 3 गुनी गरीबी बढ़ गई 11 गुनी तो इसका अर्थ ये है कि जनसंख्या और गरीबी का कोई संबंद दिखाई नहीं देता कोई संबंद नहीं दिखाई देता गडित का सूत्र जनसंख्या बढ़ने के लिए जो है वही गरीवी बढ़ने के लिए होना चाहिए अगर जनसंख्या तीन गुनी बढ़ी है तो गरीवी तीन गुनी बढ़ने ही चाहिए लेकिन गरीबी तो बारे गुनी बढ़ चुकी है, ग्यारे गुनी बढ़ चुकी है बेरोजगारी का अगर समझने की कोशिश करें तो 15 अगस तो 1947 को भारत देश जब आजाद हुआ अंग्रेजों की 250 वर्षों की गुलामी से तो 2 करोड लोग बेरोजगार थे इस देश में आज इस देश में 20 करोड लोग बेरोजगार है लेकिन बेरोजगारी तो 1000 प्रतिशक बड़ी है तो जनसंख्या तो बहुत कम बढ़ती है बेरोजगारी उससे जादा बढ़ती है जनसंख्या तो बहुत कम बढ़ती है गरीबी उससे भी जादा बढ़ती है इसका कारण क्या है ये बात मैंने बहुत सारे अर्थ शास्त्रियों को कही कि अगर हमारे देश में जनसंख्या बढ़ने से गरीबी बढ़ती है तो जितनी जनसंख्या बढ़ी उतनी गरीबी बढ़नी चाहिए लेकिन जनसंख्या से तीन गुनी जादा गरीबी बढ़ रही है और जनसंख्या बढ़ोत्तरी से तीन गुनी जादा बेरोजगारी बढ़ रही है ये कैसे हो रहा है हमारे देश तबी वो सारे के सारे अर्थशास्त्री चुप हो जाते हैं और वो कहते हैं कि शायद अर्थशास्त्र का ये सिद्धान्त गलत होता है भारत देश में एक अंचराश्वी यूरोप में अर्थशास्त्री होता था सत्रवी शतावदी में उसका नाम था जेके माल्थस उसने एक सिध्धान्त बनाया कि जो देश में जनसंख्या बढ़ती है उसी देश में गरीवी और बेरोजगारी बढ़ती है उसी सिध्धान्त को भारत के सभी राजनेता भारत के प्रदान मंत्री, भारत के वित मंत्री, भारत के रक्षा मंत्री पुरिसा के मुक्य मंतरी, महराश्व के मुक्य मंतरी जितने भी नेता इस देश में हैं उसी जेके माल्थस के सिधान्त को भारत के लोगों के ऊपर आरोग के लूप में लगाते रहते हैं चुकि भारत वासी जनसंख्या बढ़ाते रहते हैं इसलिए ये गरीबी और बेरोजगारी बढ़ती रहते हैं फिर मैं इनी नेताओं से जब बात करता हूँ कि अच्छा ठीक है भारत की जनसंख्या बढ़ती है तो गरीबी बढ़ गई भारत की जनसंग क्या बढ़ी है तो बेरोजगारी बढ़ गई तो ये सिद्धान तो दुनिया के सभी देशों पे लागू होना चाहिए अगर ये भारत पर लागू होता है तो सभी देशों पे लागू होना चाहिए तो उधारिन के लिए अमेरिका की आबादी पिछले 50 साल में कितनी बड़ी है उसका मैंने जानने की कोशिश थी तो पता चला कि आज से 50 साल पहले अमेरिका की जो आबादी थी वो लगबग 4 से 4.5 करोड थी इस समय सम 2006 में अमेरिका की आबादी 27 करोड हो चुकी इसका मकलब यह हुआ है कि अमेरिका की आबादी 5 गुनी बड़ी है 4.5 करोड से अभी 27 करोड हो गई लगबग 5 गुनी अमेरिका की आबादी बड़ी है तो अमेरिका में गरीबी कम से कम 5 गुनी बड़नी चाहिए और भारत के सूत्र को अगर इपना है तो अमेरिका में बेरोजगारी और गरीबी दस से पंदर गुणी अधिक होनी चाहिए लेकिन अमेरिका की अर्थवेवस्ता का अध्यन करें तो पता चला कि पिछले 50 साल में अमेरिका की आबादी पांच गुणी बढ़ी है और अमेरिका की अमीरी एक हजार गुनी बढ़ गई है आज से पचास साल पहले अमरीका में सबसे गरीब आदमी की जो एक वर्ष की आमंदनी होती थी वो पचास डॉलर मानी जाती थी आज अमेरिका में सबसे गरीब आदमी की एक वर्ष की आमंदली पचास हजार डॉलर है पचास साल पहले अमरिका का सबसे गरीब आदमी पचास डॉलर एक वर्ष में कमाता था अब संग 2006 में अमेरिका का एक आदमी सबसे गरीब एक साल में 50,000 डॉलर पाता है तो अमेरिका में आबादी बढ़ने से अमीरी बढ़ती है तो भारत में आबादी बढ़ने से गरीबी क्यों बढ़नी चाहिए और अमेरिका जैसा ही एक दूसरा देश है उसका नाम है सुट्जर लेंड सुट्जर लेंड की आबादी पिछले 50 साल में लगबग 10 गुनी बढ़ी है आज से 50 वर्ष पूर्व सुट्जर लेंड में लगबग 4.5-5.5 लाख लोग रहते थे अब सुट्जर लेंड की जो जन संख्या है वो 65-70 लाख हो गई है अमेरिका में अमीरी बढ़ रही है सुट्जर लेंड में अमीरी बढ़ रही है डेनमार्क अमीर हो रहा है स्वीदन अमीर हो रहा है फ्रांस अमीर हो गया ब्रिटेन में इतनी अमीरी बढ़ी है पिछले 50 साल में कि ब्रिटेन के सबसे गरीब आदमी की 50 साल पहले की इंकम 50 इस्टरलिंग पाउंड थी अब ब्रिटेन के सबसे गरीब आदमी की आज की संदोहजार की इंकम 60-65 इस्टरलिंग पाउंड एक साल की है तो ब्रिटेन अमीर हो गया, फ्रांस अमीर हो गया, अमेरिका अमीर हो गया, डेनमार्क अमीर हो गया जबकि इन सभी देशों की जनसंख्या बढ़ी है तो भारत में जनसंख्या बढ़ने से गरीबी कैसे आ गई अगर फ्रांस की जनसंख्या बढ़ती है तो फ्रांस अमीर होता है ब्रिटेन की जनसंख्या बढ़ती है तो ब्रिटेन अमीर होता है अमेरिका की जनसंख्या बढ़ती है तो अमेरिका अमीर होता है तो भारत की जनसंख्या बढ़ने से भारत अमीर क्यों नहीं होना चाहिए भारत क्यों गरीब होना चाहिए क्यों बेरोजगारी का देश होना चाहिए ये प्रश्न जब मैं भारत के सभी नेताओं से पूछता हूँ तो वो कोई उत्तर नहीं देते वर्तमान में भारत के जो प्रधान मंत्री हैं जिनका नाम है डॉक्टर मन्मोहन सीन ये बहुत समय तक भारत के वित्त मंत्री भी रहे हैं लगवग पाँच वर्शों तक सन 1991 से लेकर 1996 तक उस समय जब ये वित्त मंत्री थे तब यही प्रश्ण मैंने इनको पूछा कि अगर आप ये मानते हैं कि जनसंक्या बढ़ने से गरीवी और बेरोजगारी बढ़ती है तो यूरोप और अमेरिका के जो दोस्त देश हैं उनकी जनसंक्या तो बहुत बढ़ी है 50 साल में उनके यहां गरीवी क्यों नहीं बढ़ती उनके यहां बेरोजगारी क्यों नहीं बढ़ती उनके यहां भुखमरी क्यों नहीं होती अमेरिका के किसी भी नियूस पेपर में ऐसी नियूस क्यों नहीं आती कि अमेरिका में हर साल किसान भुख से मर रखते हैं आत्मत्या करते हैं ब्रिटेन के निउस्पेपर में ऐसी खबरें क्यों नहीं आती, फ्रांस में ऐसा क्यों नहीं होता, जर्मनी में ऐसा क्यों नहीं होता, सुट्जर लेंड में क्यों नहीं होता अगर ये सिद्धान्त जेके माल्थस नाम के अर्थशास्त्री का भारत के उपर सही साबित होता है तो यही सिद्धान्त अमेरिका पर सही होना चाहिए और अगर अमेरिका पर सिद्धान्त अलग है और भारत पर अलग है तो वो सिद्धान्त ही गलत है उसको मानना क्यों चाहिए? उसको हटा देना चाहिए वो सिद्धान्ती गलत है जब इस तरह के प्रशन मैंने हमारे देश के वरतमान प्रधान मंतरी और भूथपूर वित्य मंतरी मन्मौनसीं से किये इसी तरह का प्रशन एक बार मैंने भारत के भूदपूर वित्यमंत्री यश्वन सिना से किया इसी तरह का प्रश्ण ने भूदपूर प्रधानमंत्री नर्सिम्मर आउ को किया इसी तरह के प्रश्ण भूदपूर प्रधानमंत्री देवेगोर्डा कहा कि देखो भारत की गरीबी और बेरोजगारी बढ़ने का कारण जनसंख्या नहीं है क्योंकि अगर जनसंख्या गरीबी और बेरोजगारी का कारण होती तो दुनिया का सबसे गरीब देश इस समय चीन होना चाहिए क्योंकि दुनिया में सबसे अधिक जनसंख्या चीन की है चीन में इस समय एक सो अर्टालीस करोन लोग रहते हैं और दुनिया का सबसे गरीब देश चीन को होना चाहिए लेकिन अर्थ वियवस्था के सूच कांकों के अनुसार इस समय दुनिया में सबसे अमीर देशों में चीन का इस्थान दूसरा है दुनिया में सबसे अमीर देश इस समय पहले इस्थान पर माना जाता है वो है स्विट्जरलेंड और दूसरा सबसे अमीर देश अब दुनिया में माना जाता है वो है चीन और तीसरा सबसे अमीर देश दुनिया में माना जाता है वो अमेरिका चौथा सबसे अमीर देश दुनिया में माना जाता है कनाडा पांचवा सबसे अमीर देश दुनिया में है फ्रांस फिर है बृतेन, फिर है डेनमार्क, फिर है नॉर्वे, फिर है जर्मनी ये सभी अमीर देश है और इन अमीर देशों की सूची में चीन का इस्थान दूसरा है जबकि चीन की जनसंख्या दुनिया में सबसे अधित है 148 करोड तो अगर जनसंख्या बनने से गरीबी बढ़ती है जनसंख्या बनने से बेरोजगारी बढ़ती है तो चीन दुनिया का स सबसे जादा बेरोजगारी वाला देश होना चाहिए लेकिन अर्थविय वस्था के सूचकांक बताते हैं कि चीन तो दुनिया में अमीर देशों में दूसरे नंबर का सबसे बड़ा देश बन गया है तो चीन में क्यों नहीं होता ऐसा वहाँ तो जन संख्या बढ़ती है तो गरीवी क्यों नहीं बढ़ती भारत में ही ऐसा क्यों है ये गंबीर प्रशनों पर पिछले कई वर्षों से मैं अभ्यास करता हूँ चिंतन करता हूँ, मनन करता हूँ तो जानकारी जो मिली है वो कुछ दूसरी है भारत की गरीवी, भारत की बेरोजगारी भारत की महगाई का जन संख्या के साथ कोई संबंद नहीं है भारत की गरीवी, भारत की बेरोजगारी और भारत की महगाई का संबंद अगर है तो हमारे देश के ब्रश्टाचारी नेताओं के साथ है हमारे देश की ब्रश्टाचारी पार्टियों के साथ है हमारे देश के ब्रश्टाचारी साशन व्यवस्था के साथ है हमारी पूरी की पूरी साशन व्यवस्था व्रश्थ है हमारी राजनेतिक पार्टियां महा व्रश्थ है और हमारे नेता महा महा महिम ब्रश्ट है ये हमारी गरीवी बेरोजगारी भुख्रमरी का कारण है आप बोलेंगे कैसे मैं आपको सीधी सीधी सची सची कुछ बातें समझाता हूँ कि अगर हमारे नेता ब्रश्ट नहीं होते हमारे देश की ये प्रसाशन व्यवस्था ब्रश्ट नहीं होती तो भारत दुनिया के सबसे अमीर देशों में पहले इस्थान पर होना चाहिए जो इस समय भारत दुनिया के सबसे गरीब देशों में गिंती में आता है हमारी साशन व्यवस्था के ब्रश्टाचार का नमूना है कि हमारा देश गरीब है एक उधारन से समझाता हूँ हमारे भारत देश में प्रतिवर्श, नागरिक, सरकार को टैक्स भरते हैं आप सभी नागरिक अपने जीवन में जितनी भी आमंदनी कमाते हैं उस आमंदनी का एक बहुत बड़ा हिस्सा सरकार को टैक्स के रूप में आप देते हैं हमारे भारत के नागरिक दुनिया में सबसे ज़्यादा टैक्स देने वाले नागरिक हैं दुनिया के कई देशों की अर्थवेवस्थाओं का मैंने अभ्यास किया है तो पता चला कि भारती नागरिकों पर सबसे ज़्यादा टैक्स लिया जाता है भारत के नागरिक दो तरह से टैक्स सरकार को देते हैं एक तो टैक्स होता है जिसको कहते हैं प्रत्यक्ष, डाइरेक्ट टैक्स, प्रत्यक्षकर दूसरा होता है इंडाइरेक्ट टैक्स, अप्रत्यक्षकर ये प्रत्यक्षकर और अप्रत्यक्षकर क्या होते हैं Direct Tax का मतलब होता है सरकार सीधे आपकी जेब से पैसा निकाले Tax के नाम पर वो Direct Tax और Indirect Tax यह होता है कि सरकार आपकी जेब से पैसा नहीं निकाले बलकि सरकार में बहुनाए हुए बहुत सारे डिपार्ट्मेंट आपकी जेब से पैसा निकाले सरल भाषा में कहूं तो income tax अगर आप देते हैं सरकार को तो ये direct tax है आएकर corporate tax अगर आप भरते हैं तो ये direct tax है और इनके अलाबा जितने भी tax आप भरते हैं से sales tax है, road tax है, transportation का tax है, municipal corporation का tax है, exit tax है, entry tax है, stamp duty है, house tax है, property tax है, wealth tax है ये सारे के सारे tax indirect taxes है एक दिन मैंने सूची बनाई कि भारते नागरिकों पर कुल कितने tax लगते हैं तो भारत सरकार के लेकर और municipal corporation तक भारती नागरिकों के उपर 63 तरह के tax लगते, 63 taxes के इंदर सरकार के जो taxes हैं वो क्या-क्या है, custom duty एक, central exercise duty दो, central sales tax तीन, फिर उसके बाद service tax चार, फिर income tax पाँच, फिर corporate tax छे, फिर wealth tax, साथ, ऐसे central government के तेरे taxes हैं फिर उसके बाद राज्य सरकार के, तो राज्य सरकार के जो सबसे पहला tax है, state exercise duty, फिर state sales tax, फिर road tax, फिर toll tax, फिर corporation tax, फिर exit tax, फिर entry tax, house tax, wealth tax, property tax, राज्य सरकार के 23 tax हैं फिर उसके बाद ग्राम पंचाइद है, या municipal corporation है, उसके tax, तो तीनों मिलाकर 63 करह के tax, आप सभी नागरिक प्रतिवर्श सरकार को देते हैं मैंने उसका एक दिन हिसाब जोड़ा कि भारत के नागरिक ये जो tax देते हैं, उसकी रकम कितनी है, धनराशी कितनी है, तो उसका आखड़ा ये है, पिछले साल का सन 2005 में भारत के नागरिकों ने भारत की सरकारों को 70,50,000 करोर रुपए का tax दिया, 70,50,000 करोर के कितने होते हैं? 70,50,000 करोर रुपए को आप calculator में नहीं लिख सकते हैं, calculator फेल हो जता है, क्योंकि calculator में अधितन 12 अंक आते हैं और 70,50,000 करोर लिखने में 14 अंक हैं, साथ लाग पचास अदार करोड रुपए का मतलब क्या होता वो समझाता हूँ आपको हमारे भारत देश के इस समय के बाजार में सबसे महगी चीज अगर कोई है बिक रही वो है सोना दस ग्राम सोना आप खरी देंगे तो लगबग आपको साड़े साथ हजार रुपए में मिलेगा तो एक दिन मैंने हिसाब निकाला कि साड़े साथ लाख करोड रुपए में कितना सोना मिलेगा साथ हजार पांट सो रुपए में दस ग्राम सोना मिलेगा तो साड़े साथ लाख रुपए में एक किलो सोना मिलेगा और एक करोड किलो ग्राम सोना इतना होता है कि पश्चमी उडीसा के एक एक गाउं की सड़क सोने से बन सकती है इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि भारत के नागरिकों ने एक वर्ष में सरकार को जितना पैसा टेक्स में दिया है उतने पैसे से अगर सोना खरीद लिया जाए तो उडीसा का आधा हिस्सा एक ही वर्ष में सोने की सड़कों से हो जाएगा अगले वर्ष में पूरा उडीसा सोने की सड़कों से हो जाएगा और मुश्किल से 30-35 वर्षों में भारत के हर राज्य की सड़क सोने से बन जाएगी इतना टैक्स हम हर साल देते हैं तो एक साल के टैक्स के पैसे से भारत का एक राज्य का आधा हिस्सा सोने की सड़क से मड़ा जा सकता है तो लबब 30 से 35 साल के टैक्स के पैसे से भारत के एक एक गाउं की सड़क को सोने से बनाया जा सकता है अब आप देखिए कि हम टैक्स कभी से दे रहे हैं हमने टैक्स भरना शुरू किया 15 अगस्त 1947 से भारत की सरकार को उसके पहले हम टैक्स देते थे अंग्रेजों की सरकार को 15.1947 के पहले भारत में अंग्रेजों की सरकार चलती थी तो भारत के नागरिक अंग्रेजों को टैक्स भरते थे और अंग्रेज पूरा का पूरा टैक्स भारत से लूट कर इंग्लेंड में लेकर जाते थे जब भारत के नागरिकों का टेक्स अंग्रेजों की सरकार लेती थी और पूरा टेक्स इंग्लेंड चला जाता था और धाईसो वर्षों तक ये सिलसिला चला तो अंग्रेज उस टेक्स के पैसे से करोर पती हो गए और भारत के नागरिक सब के सब रोड पती हो गए मने भारत के नागरिक तो गरीब हो गए, बेरोजगार हो गए, टैक्स का इतना पैसा लंदन चला गया कि भारत के खजाने में पैसा ही नहीं था और इंग्लेंड उसी धाईसो साल के टैक्स के पैसे से दुनिया का सबसे ज़्यादा अमीर देश बन गया ये बात को सबसे पहले पहचान किया हमारे भारत के एक महान अर्थ शास्त्री दादा भाई नौरोजी ने सबसे पहले ये बात पहचान लिया कि अंग्रेजों की सरकार भारत से जो टैक्स ले रही है और ये पूरा का पूरा टेक्स बारत से इंग्लेंड जा रहा है ये भारत की लूट हो रही है यही बात दादा भाई नरोजी ने एक पुस्तक में लिखी उस पुस्तक का नाम है दा ग्रेंड फ्रॉम इंडिया आप मैंसे किसी को भी ये पुस्तक पढ़ने को मिले जरूर पढ़िए बहुत अच्छी पुस्तक है ये समझने के लिए कि अंग्रेजों ने भारत को कैसे लूटा और कितना लूटा दे ड्रेंड फ्रॉम इंडिया दादा भाई नरोजी की लिखी हुई सबसे महत्तुकूर पुस्तक है और इसी पुस्तक को पढ़कर भारत के क्रांतिकारियों ने अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की थी चाहे वो सुभाष शंद्र बोस हो चाहे बगत सींग हो चाहे उधम सींग हो चाहे तात्या टोपे हो चाहे महत्मा गांदी हो चाहे लोकमा नितिलक रहे हो चाहे बिनायग दामोदर सावर कर रहे हो जितने भी क्रांतिकारी भारत की आजादी की लड़ाई में शामिल हुए वो सब इस पुस्तक को पढ़कर आए उस पुस्तक को पढ़कर भारतिय नागरिकों का खून खौलता था और उनको पता चलता था कि अंग्रेजों की सरकार कितनी लूट मार कर रही है लूट मार का तरीका क्या था अंग्रेजों ने भारतिय नागरिकों पर भयंकर टैक्स लगा रखा था और वो tax की विवस्था कुछ इस तरह से की हुई थी उन्होंने कि भारत के नागरिक कुछ भी वस्तू का उत्पादन करें तो उत्पादन पर ही अंग्रेजों की सरकार को tax देना पड़ता वस्तू को उत्पादन करने पर ही tax भरना पड़ता था और उसी tax को अंग्रेजों ने excise duty का नाम दिया था Central excise duty बने आप कुछ भी सामान बनाईए बनाने पर ही tax भरिये फिर अंग्रेजों ने क्या किया था कि जो व्यक्ति सामान बनाएगा सामान के बनाने पर tax भरेगा अब बनाए हुए सामान को बेचेगा तो अंग्रेजों ने उस पर भी tax लगा रखा सामान को बेचने पर जो tax था उसका नाम था sales tax बिक्री कर फिर कोई ब्यक्ति सामान को बनाएगा तो tax भरेगा excise duty बेचेगा तो tax भरेगा sales tax अगर सामान को बेचकर मुनाफ़ा कमाएगा तो फिर उस पर tax वरेगा income tax आएकर फिर अगर आप सामान को बेचने के लिए एक गाउं से दूसरे गाउं जाएंगे तो सड़क पर से जाएंगे तो अंग्रेजों ने सड़क का एक tax लगा रखा था road tax अगर सड़क पर कहीं कोई पुल आएगा, bridge आएगा तो अंग्रेजों ने उसका एक tax लगा रखा था bridge tax बाद में उसका नाम हो गया toll tax फिर अंग्रेजों ने क्या किया था कि जो गाउं में सामान बनेगा उस गाउं का एक tax देना पड़ता था municipal corporation tax खिर अंग्रेजों ने क्या किया था कि जस गाउं में सामान बनेगा वहाँ से अगर दूसरे गाउं में जाएगा तो गाउं से सामान को निकालते समय एक tax देना पड़ेगा exit tax और जिस गाउं में सामान जाएगा वहाँ देना पड़ेगा entry tax ऐसे 23 तरह के tax अंग्रेजों ने लगा रखे थे income tax जो अंग्रेजों ने लगाया था वो 96% होता था इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि कोई भी माल बेचकर अगर 100 रुपई का मुनाफ़ा आपने कमाया तो 96 रुपई अंग्रेजों को tax में बरना excise duty अंग्रेजों ने साड़े 300% लगाई होई थी 350% इसका मतलब क्या है कोई भस्तू का 100 रुपई का उत्पादन अगर आपने किया तो उस पर 350 रुपई tax बरना पड़ेगा आपको तो भस्तू का मूल ने साड़े 400 रुपई हो जाए अंग्रेजों ने sales tax लगाया हुआ था उसकी rate थी 70% माने 100 रुपई की वस्तू बेच रहे हैं तो 70 रुपई उस पर tax फिर sales tax के नाम पर देना पड़ेगा तो ऐसे करके 23 tax लगा रखे थे और हर साल 1000 करोड रुपई अंग्रेज यहां से लूट कर ले जा रहे थे tax के नाम पर तो दादा भाई नरोजी ने अपनी पुस्तक में लिखा कि ये अंग्रेज आये थे व्यापारी बन कर बाद में इस देश के मालिक बन गए और इस देश से 200 साल से tax ले रहे हैं और उसी tax के भरबे में भारत गरीब हो रहा है और इंग्लेंडấ अमीर हो रहा है तो दादा भाई नरोजी ने भारत की गरीबी का कारण बताया था अंग्रेजों की सरकार का लगाया हुआ tax और दादा भाई नेरो जी कहा करते थे कि जिस दिन अंग्रेज भारत छोड़ कर चले जाएंगे उस दिन अंग्रेजी टैक्स भी चले जाएंगे और उसी से भारत अमीर होना शुरू हो जाएगा और दादा भाई नेरो जी के इस सिद्धान से महात्मा गांदी भी सहमत थे नेता जी सुभाशंद्र बोस भी सहमत थे रास बिहारी बोस भी इस सहमत थे शचीद्र नाथ स्वानियाल भी सहमत थे उस जवाने के जितने भी अर्तुशास्तुरी थे और क्रांतिकारी भी थे वो जिस दिन अंग्रेजों की सरकार भारत से चली जाएगी, भारत के नागरिकों पर टैक्स लगना बंद हो जाएगा, उसी दिन से भारत अमीर होता चला जाएगा। तो भारती एक्राम्तिवीरों ने भारत से अंग्रेजों को हटाने के लिए जो संग्राम किया उसका एक बड़ा कारण था अंग्रेजों के द्वारा लिया जाने वाला टैक्स अंग्रेजों की सरकार ने किसानों पर भी टैक्स लगा रखा था और किसानों के टैक्स को लगान के नाम से बसूला जाता था और भारत में लगबग 7,32,000 गाओं थे हर गाओं से लगान बसूली के लिए अंग्रेज अधिकारी न्युक्त किये जाते और उसका रेट क्या होता था? किस दर से वो लगान बसूल किया जाता था? वो रेट यह था कि अगर कोई गाओं जितना उत्पादन करेगा कम से कम उसका 50 प्रतिशत और अधिक से अधिक 95 प्रतिशत अंग्रेजों को लगान में देगा इसका मतलब क्या है? कोई गाओं के किसान ने 100 कुइंटल अंद पैदा किया तो उसमें से 95 कुइंटल अंग्रेजों को देना पड़ेगा लगान में पाँच कुइंटल आप अपना रखिये गाओं में तो किसानों के ऊपर जो टैक्स था वो प्रोडक्शन के ऊपर 95 परसेंट होता था और कभी कभी क्या होता था कि बहुत सारे गाओं के किसान टैक्स नहीं भरते थे तो अंग्रेज उस गाओं को जला देते थे उस गाओं के नाग्रिकों के घर जलाए जाते थे गाओं की महिलाओं को अंग्रेज सरकार उठवा लेती थी उनके साथ बलाटकार किये जाते थे गाओं की माताओं बहनों के साथ बलाटकार किये जाते थे ये अंग्रेजों की नीती थी नियम था और इसी के लिए कानून भी बनाया हुआ था तो जब यतना अत्याचार इस देश में 200 साल अंग्रेजों का किसानों के ऊपर चला तो किसानों ने फिर फैसला किया कि अगर हम उत्पादन करते हैं तो बहुत सारा टैक्स अंग्रेजों को भरना पड़ता है तो भारत के करोरों करोरों किसानों ने सोचा कि अब माल ही पैदा मत करो मने खेती ही मत करो क्योंकि खेती करो तो उत्तादन होता है उत्तादन होता है तो अंग्रेजों को टैक्स बरना पड़ता है तो खेती करना बंद कर दो तो भारत के करोड़ों करोड़ों किसानों ने अंग्रेजों के लगान से टेक्स से बचाओ करने के लिए खेती करना बंद कर दिया और लाखों एकर जमीन में सो साल देर सो साल खेती ही नहीं हुआ और वही जमीन हिंदुस्तान में बंजर हो गई बेकार हो गई जो आज भी हमारी आखों के सामने है तो इस तरह के अत्याचारी साशन व्यवस्था से भारत के किसानों को भारत के उत्वादन करने वाले व्यापारियों को मजदूरों को अंग्रेजों ने चूसा लूटा बरबाद किया पंदर अगस्त 1947 को वो अंग्रेज चले गए और वो चले गए तो हमारे क्रांतिवीर जो जीवित थे उनके मन में एक कलपना पैदा हुई कि अब अंग्रेज चले गए तो भारत से टैक्स की लूट भी बंद हो जाएगी और अब भारत धीरे धीरे अमीर हो जाएगा और सभी क्रांतिवीरों ने कहा कि 20 साल में 25 साल में भारत फिर से सोने की चुड़िया हो जाएगा लेकिन जिन क्रांतिवीरों ने ऐसी कलपना की थी और जिन करांतिवीरों ने ऐसे सपने देखे थे उनको ये नई मालुम था कि अंग्रेजों के जाने के बाद जो नेता इस देश में आएंगे वो अंग्रेजों से भी जादा खतरनाक काले अंग्रेज बन जाएंगे अंग्रेज चले गए 15 अगस्तु 1947 को भारत आजाद हो गया भारत के प्रधानमंत्री पंडि जवारलाल नहरू ने शबत ग्रहन किया शबत ग्रहन होते ही उनको पूछा गया कि अंग्रेजों की सरकार ने जितने टैक्स लगाए थे आप उनका क्या करेंगे उन टैक्सों को रखेंगे या हटाएंगे क्योंकि भारत के सभी क्रांतिवीरों का सपना है कि अंग्रेजी सरकार द्वारा लगाए गए टैक्स भारत में नहीं रहने चाहिए और अंग्रेजी सरकार के टैक्स के खिलाफ भारत में बहुत बड़े-बड़े संग्राम हुए थे महात्मा गांदी ने किया था नमक सत्याग्रे नमक पर लगाए गए टैक्स के विरोध में वो कारिक्रम था बारत के प्रथम ग्रह मंत्री सरदार बल्लब भाई पटेल ने एक सत्याग्रे किया था बारडोली सत्याग्रे वो किसानों के ऊपर लगाए गए लगान के विरोध में था तो कई क्रांतिवीर नेता संता में आ गए थे और उनसे पूछना शुरू किया पत्रकारों ने कि अब तो आप अंग्रेज चले गए हैं अंग्रेजी टैक्सों को भी यहां से हटाइंगे तो उन्होंने का हम हटाइंगे इसके बारे में सोचेंगे और वो आज तक सोच रहे हैं अंग्रेजों के गए हुए हमारे देश में 69 साल पूरे हो गए हैं 60 साल चल रहा है जितने टैक्स अंग्रेजों ने लगाई थे एक भी टैक्स भारत के आजादी के बाद के काले अंग्रेजों ने मने आज के नेताओं ने हटाया नहीं सेंट्रल एक्साइस ड्यूटी अंग्रेजों ने लगाया वो आज भी लग रहा है सेंट्रल सेल्स टैक्स अंग्रेजों ने लगाया वो आज भी लग रहा है income tax अंग्रेजों ने शुरू किया वो आज भी हम दे रहे हैं toll tax अंग्रेजों ने शुरू किया वो आज भी दे रहे हैं road tax अंग्रेजों ने शुरू किया वो आज भी हम दे रहे हैं sales tax अंग्रेजों ने शुरू किया वो आज भी हम दे रहे हैं और हमें तो बहुत दुख है ये कहते हुए कि अंग्रेजों के शुरू किये गए तेइस टेक्स तो हम बेही रहे हैं। अंग्रेजों के जाने के बाद इन काले अंग्रेजों ने और लगबग 40 टेक्स लगा दिये हैं, वो भी हम दे रहे हैं। माने अंग्रेजों के जाने के बाद इस देश में टैक्स कम नहीं हुए है, बढ़ते ही बढ़ते चले गए है और अंग्रेजों के जाने के बाद टैक्स चुकी कम नहीं हुए, इसका माने लोगों की लूट बदस्तूर जारी है इस देश में बस अंतर इतना है कि पहले गोरे अंग्रेजों ने इस देश को लूटा टैक्स लगाकर अब काले अंग्रेज इस देश को लूट रहे हैं टैक्स लगाकर ये काले अंग्रेज कौन है मनमहन सिंह ये काले अंग्रेज कौन है पी चिदंबरम ये काले अंग्रेज कौन है नभीम पतनायक ये काले अंग्रेज कौन है ये जितने भी नेताओं के नाम आप बिन सकते हैं अपनी उंगलियों पर जिनको आप जानते हैं ये सब काले अंग्र भाग्य से कहना पड़ रहा है कि अंग्रेजों की आत्मा ही इन में उतर गई है और ये आज के नेता भी हमसे ऐसे ही टैक्स बसूल रहे हैं जैसे अंग्रेजों ने बसूल रहे हैं अब मैं आपको एक छोटा सा उधारण से समझाता हूँ ये आज के हमारे जो काले अंग्रेज नेता है ये कितने टैक्स लेते हैं हमसे एक उधारण से समझिए आप जहां बैठे हुए हैं आपके ठीक पीछे पेट्रोल पंप है ये पेट्रोल पंप भारत पेट्रोलियम कमपनी का है आप अपी मेरा व्याख्यान सुनकर वहाँ जाईए और उसको पूछिए एक लीटर पेट्रोल का भाव क्या है पूछने की शायद जरूरत ना पड़े आप सभी को मालूम है लगवग 50 रुपए के आसपास होगा और एक लीटर डीजल का भाव 38 रुपए के आसपास होगा पिछले साल मैंने क्या किया ये जो भारत पेट्रोलियम नाम का पेट्रोल पंप आपके ग्राउंड के पीछे है इस कमपनी के सबसे बड़े अधिकारी को जिसको Chief Executive Officer कहते है मैंने एक पत्र लिखा और उस पत्र में मैंने उसको एक प्रशन किया कि भारत पेट्रोलियम नाम की कमपनी में एक लीटर पेट्रोल कितने रुपए में बनता है और इस पर कितने रुपए टैक्स लगता है तो मेरे पत्र का उसने जवाब दिया कि मैं आपको ये जानकारी नहीं दे सकता मैंने पूछा क्यों नहीं दे सकते तो कहते हैं ये बहुत sensitive है सम्वेदन शील जानकारी है तो मैंने का इसमेदन शीलता क्या है मैं भारत का नागरिक हूँ और जानना चाहता हूँ कि एक लीटर पेट्रोल कितने रुपए में बनता है और कितना रुपए उस पर टैक्स लगता है इसमें आप क्यों उससे छुपाना चाहते हैं जानकारी को कहने लगे ये जानकारी इतनी खतरनाक है कि गाउं गाउं वालों को पता चल गई तो ये सरकार नहीं चल पाएगी इस ते तो मैंने का ना चले सरकार इससे मेरा क्या लेना देना मुझे ये जानकारी चाहिए तो पहले उसने मना कर दिया फिर मैंने उससे कहा कि आपको मालूम है भारत में एक कानून बना है जिसका नाम है Right to Information Act अगर मैंने इस कानून का पालन किया तो आपकी नौकरी चली जाएगी और मैं नहीं चाहता कि आपके बीबी बच्चे भूके मरे इसलिए अब चुप-चाप ये जानकारी देती क्योंकि आप अगर मना करेंगे ये जानकारी के लिए और मैं High Court में चला गया Supreme Court में चला गया तो Court आपको मजबूर कर देगा वो जानकारी देने के लिए इसलिए आप इसको छुपा नहीं सकते दे दीजे चुप-चाप तब उसने जानकारी दिया और उसने बताया कि एक लीटर पेट्रोल हमारे भारत पेट्रोलियूम कंपनी में आठ रुपए में बनता है मैंने उससे फिर एक पत्र लिखकर पूछा कि ये आठ रुपए का ब्रेकप बताओ मुझे ब्रेकप का माने कि वास्तम में ये कहा कहा आठ रुपए खर्च होता है कैसे खर्च होता है ये मुझे समझो तब उसने पूरा डेटेल मुझे भेजा उसने का कि देखिए जी पेट्रोल बनाने के लिए कच्चा तेल निकालते हैं हम जमीन के नीचे से और कच्चा तेल निकालते हैं समुद्र मैं से तो जमीन के नीचे से जितना भी कच्चा तेल निकलता है समुद्र में से जितना कच्चा तेल निकलता वो सब फोकट का होता है उसको कोई पैसा हम नहीं देते है क्योंकि भारत ये भूमी से निकाला हुआ है भारत के समुद्र से निकाला हुआ है वो पैसा तो उसको देना नहीं पड़ता निकालने में मशीन लगती है और मशीन चलाने के लिए बिजली खर्च होती है तो अगर एक लीटर कच्चा तेल हम जमीन से निकालें तो उसमें जो बिजली का खर्चा है वो लगवग 40 पैसे आता है एक लीटर कच्चा तेल जमीन से निकालो तो बिजली खर्च होती है 40 पैसे की एक लीटर कच्चा तेल समुद्र से निकालो तो बिजली खर्च होती है 70 पैसे की समुद्र में गहराई ज़्यादा होती है जमीन में गहराई कम होती है ज़्यादा गहराई से कोई चीज निकालेंगे तो खर्चा ज़्यादा आएगा कम गहराई से निकालेंगे खर्चा कम आएगा तो उसने बता दिया कि 70-80 पैसे खर्चाता है बिजली का फिर मैंने का आगे खर्च बताओ तो आगे का खर्चिए है कि यह जो एक लीर कच्छा तील हम ने निकाला इसको हम संशोधन करते हैं अंग्रेजी में उसको processing कहते हैं तो शोधन करते हैं उसमें कितना लीर निकलता है पैट्रोल तो उसने का कि जब एक लीर कच्छे तेल को शोधन करते हैं तो 250 मिली लीटर पेट्रोल उसमें से निकलाता है बाकी क्या हुआ 750 मिली लीटर का तो उसने का कि बाकी का थोड़ा डीजल निकलता है थोड़ा केरोसिन निकलता है थोड़ा वैक्स निकलता है और ऐसी 50 एक चीज है उसमें से निकलती है तो मैंने का इसका मतलब यह है कि 4 लीटर कच्छा तेल अगर हम शोधन करें तो एक लीटर पेट्रोल बनेगा हाँ बिल्कुल ठीक बात है तो अब उसका हिसाब मैंने जोड़ा कि 70 पैसे लीटर का अगर खर्च माने तो 2 लुपए 80 पैसे में एक लीटर पेट्रोल बन जाएगा अब उस एक लीटर पेट्रोल पर भारत पेट्रोलियम कमपनी अपना मुनाफ़ा लगाती है तो उनका कहना है कि हमको मिनीमम 15 से 20 परसेंट नेट प्रॉफिट चाहिए तो वो जोड़ दिया फिर वो कहते हैं हमारे ओवरेड एक्सपेंसे इसमें चाहिए वो भी मैंने जोड़ दिये फिर वो कहते हैं कि एक लीटर पेट्रोल को हम जहां बनाते हैं और गाउं गाउं में ट्रांस्पोर्ट करते हैं उसमें एक रुपए खर्चाता है आठ रुपए लीटर अर्थात भारत की सबसे बड़ी पेट्रोल बनाने वाली कमपणी भारत पेट्रोलियम में एक लीटर पेट्रोल बनाने का खर्चा है आठ रुपए तब मने उस चीफ एक्जिटिव आफिसर को पूछा कि भाई अब मुझे ये समझाओ कि ये आठ रुपए लीटर में जो बना वो 50 रुपए लीटर क्यों विकता है तो उसने का साब ये बात आप वित्त मंतरी से पूछिए मैंने पूछा क्यों तो उसने का कि वित्त मंत्रा ले इस आठ रुपए लीटर के पेट्रोल पर 42 रुपए लीटर का टेक्स लगा तो आठ रुपई लीटर के पेटरोल पर 42 रुपई लीटर का टेक्स तो कितने प्रतिशत हुआ हिसाब से जूड़ो जरा आठ रुपई लीटर के पेटरोल पर अगर आठ रुपई टेक्स लगाया जाए तो भाव हो जाएगा 16 रुपई लीटर तो टेक्स हो गया 100 प्रतिशत आठ रुपई लीटर के पेट्रोल को अगर 24 रुपई लीटर बेचा जाए तो टेक्स हो गया 200 प्रतिशत आठ रुपई लीटर के पेट्रोल को अगर 32 रुपई लीटर बेचा जाए तो टेक्स हो गया 300 प्रतिशत 8 रुपए लीटर के पेट्रोल को 40 रुपए लीटर बेचा जाए तो टैक्स हो गया 400 प्रतिशत और 8 रुपए लीटर के पेट्रोल को 48 रुपए लीटर बेचा जाए तो टैक्स हो गया 500 प्रतिशत अर्थार जब आप इस भारत पेट्रोलियम के पंप में जाकर एक लीटर पेट्रोल खरीदते हैं तो 42 रुपए आप टेक्स के रूप में सरकार को देते हैं और वो टेक्स होता है 500 प्रतिशत भारत के नागरिक एक दिन में 300 करोड लीटर डीजल और पेट्रोल खर्च करते हैं और एक लीटर पे 42 रुपए टेक्स देते हैं हर दिन हम डीजल में पेट्रोल में टेक्स का दे रहे हैं अब एक दिन में 1314,000 करोर रुपई दे रहे हैं तो एक साल में कितना हुआ तो 365 का गुणा कर लो 13,000 करोर इतना टैक्स हम भर रहे हैं कि वो कैलकुलेटर में नहीं समाएगा कैलकुलेटर फेल हो जाए और ये तो मैंने कहानी सुनाई इसी ही है दीजल का उतपादन खंच भी 8 रुपई लीटर ही है और उस पर 30 रुपई लीटर का टैक्स है और ये जो कैरोसिन ओईल होता है निट्टी का तेल जिसको आप कहते हैं इसका कहानी भी यही है 8 रुपई लीटर में यही बनता है और अगर वो 15 रुपई लीटर भिक रहा है तो उस पर 100% की आसपस टैक्स है तो डीजल, पेट्रोल, कैरोसिन और LPG गैस जो आप इस्तेमाल करते हैं और सिलिंडर, रसोई गैस का उसका भी यही कहानी है तो हम जो भी कुछ पेट्रोलियम पदार थे इस्तेमाल कर रहे है उसमें लगब 500% टैक्स सरकार को दे रहे है ये टैक्स हर साल सरकार हम से ले रही है और क्या बोल रही है कि इस टैक्स से भारत का विकास करेंगे और हम 58 साल से यही सुन रहे है पंडित नहरू ने जब ये टैक्स लेने शुरू किये थे एक preview और भारतिय नागरिजों को भी इमान दाणी से टैक्स भर रहे हैं लेकिन डेशके विकास कहा है कि नहि checking आप को डीजल पर पेट्रोल का एक कहानी सुनाया आना है उदारन के लिए आप अपना घर बनाओ घर बनाने के लिए आपको इट लगेगी, सीमेंट लगेगा, लोहा लगेगा, बालू लगेगी और इन सब को खरीदने में टैक्स लगेगा कैसे लगेगा? अगर सीमेंट का एक पैकेट आप खरीदें तो इस समय लगबग 120-125 रुपई का मिलता होगा 50 किलो सीमेंट लेकिन वो फैक्टरी में बनता है मातर 60 रुपई का सीमेंट पर 100% टैक्स लगता है सीमेंट का पैकेट 60 रुपई में बनता है और 120 में बिखता है लगबग 60 रुपई टैक्स में जाता है लोहा खरीते हैं आप बाजार से 30 रुपई किलो लोहे का उत्पादन खर्च है 12 रुपई किलो और उस पर टैक्स लगता है लगबग 18 रुपई किलो फिर आप इट खरीते हैं एक इट आपको मिलती है दो सवा 2 रुपई 3 रुपई की उसका खर्चा आता है 80 पैसे बाकी सब कुछ उसके टैक्स है और सीमेंट में मिलाने के लिए जो बालू आप खरीते हैं वो तो सब फोकट में ही बनती है क्योंकि उसको बनाने का खर्चा ही नहीं लगता वो तो बारिश के पानी में नदियों में बहगय के पहाड़ों से आती है इतना ठोकट में लगती है लेकिन हमारे भारत के ये हराम कोर काली अंग्रेज उस बालू पर भी टैक्स लगा उस पे भी आपको टैक्स बरना परता है अगर आप बोलनगीर में 10 लाख रुपए का आपका घर बनाए तो मैं कैल्कुलेशन से बता सकता हूँ कि कम से कम 6 लाख रुपए आपको टैक्स में देना पड़ेगा 10 लाख रुपए का घर बनाओ तो 6 लाख रुपए टैक्स बरो सीमेंट पर भर दिया, इट पर भर दिया, बालू पर भर दिया, लोहे पर भर दिया, रेती पर भर दिया, गिट्टी पर भर दिया, सब पर टैक्स दे भिया अब घर बनकर तयार हुआ तो उसमें आप electric wiring करो तो उस पर tax भरना पड़ेगा bulb और tube light लगाओ वो खरीदो तो उस पर tax भरना पड़ेगा और घर बनके तैयार हुआ आपने रहना शुरू कर दिया तो अब permanent आपको house tax अलग से देना पड़े मने घर बना के रहना कोई बड़ा भारी अपराद हो गया कि हमको house tax भी भरना पड़े घर बनाओ उसमें tax भरो और बना के पयार हो गया तो जिन्दगी भरो उसमें tax देते हो तो एक-एक नागरिक कितने तरह के tax भरता है कुछ उधारण में आपको ये दे रहा हो आप बाजार से नमक खरीदो एक किलो नमक आपको 6-7 रुपए का मिलेगा शहिद बुलागीर में 3 रुपए का भी मिल जाए लेकिन एक किलो नमक बनाने का खर्चा तो 15 पैसे ही आता है क्योंकि नमक बनाने में मशीन नहीं लगती और बिजली भी नहीं लगती सूरज की रोशनी होती है समुद्र का पानी होता है दोनों के मेल से नमक बनता है और दोनों इंपोकट में आते हैं free of cost समुद्र की पानी की भी कोई कीमत नहीं है और सूरी के प्रकाश की कीमत नहीं तो नमक बनाने में सिर्फ मजदूरों को जो भत्ता दखता है मजदूरों को पगार देनी पड़ती है वो खर्चा पंद्रे पैसे किलो है पंद्रे पैसे किलो का नमक तीन रुपए किलो आप खरीद रहे हैं कितना टेक्स है पंद्रे पैसे किलो का नमक तीन रुपए किलो खरीद है तो एक हजार प्रतिशक टेक्स होता है और पंद्रे पैसे किलो का नमक तीन रुपए किलो खरीद है तो दो हजार प्रतिशक टेक्स होता है और इसी भारत देश के एक महात्मा गांदी नाम के महान करांतिवीर ने नमक के टैक्स के विरोध में नमक सब्क्यागरे किया था सन 1930 में उसी महात्मा गांदी के भारत देश में नमक पर 2000 प्रतिशक टैक्स अभी लगाया हुआ है और दुख मुझे ये होता है कि नमक पर टैक्स लगाने वाले वो लोग हैं जो गांदी जी की फोटो लगाते अपने पीछे मनमोहन सिंग की कुरसी के पीछे महात्मा गांदी की फोटो लगी हुई और ये मनमोहन सिंग में थोड़े दिन पहले महात्मा गांदी के नमक सत्याग्रे की 75 वी जहनती मनाई थी आपको याद है उसमें मन्माहन सिंग, सोनिया गांदी, राहुल गांदी और कॉंग्रेस के बहुत सारे लेता गांदी जी जिस रास्ते पर चले उस पर पैदल पैदल चलके एहमताबाद से दांटी तक गए थे गुजणाती उस समय मैंने इनको चिठी लिखा था, उसमें कहा था कि पाखंडियो महात्मा गांदी को तो थोरा बखश दो तुम जिस महात्मा गांदी के नमक सत्याग्रे की 75 वी वर्षिगाठ बना रहे हो उस आदमी ने नमक पर टेक्स का विरोद किया था इसलिए ये पधियात्रा की थी और तुम हराम खोरों ने 2000 प्रतिशन टेक्स लगा दिया है नमक पर तुमको तो चुलूब और पानी में टूप परना चाहिए या पानी भी नहीं मिले तो ऐसे ही मर जाना चाहिए कम से कम पानी तो खर्चना हो इस देश है ऐसा हमारा देश है टेक्स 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 इतने इतने के आदमी तरही माम कर जाए और मैं आपको अब एक गंभीर बात कहने जा रहा हूँ जिन नागरिकों के ऊपर टेक्स जादा होता है वो नागरिक उतने ही जादा गरीब होते है जिस देश के नागरिकों पर टेक्स सबसे कम होता है उस देश के नागरिक उतने ही जादा अमीर होते है मैंने थोड़ी देर पहले आप से का ना अमेरिका अमीर क्यों है अगर जनसंख्या बढ़ने से भारत गरीब हुआ तो अमेरिका भी गरीब होना चाहिए जनसंख्या बढ़ने से भारत गरीब हुआ तो फ्रांस भी गरीब होना चाहिए जर्मनी भी गरीब होना चाहिए क्योंकि हर देश की जनसंख्या 50 साल में बढ़ी है सिरुफ भारत की ही जनसंख्या नहीं बढ़ी है लेकिन जनसंख्या बढ़ने से गरीवी का संबन्द नहीं है गरीवी का संबन्द है टैक्स बढ़ने से हमारे भारत में आजादी के पहले जितने टैक्स है आजादी के बाद उससे ज़्यादा हो गए है और टैक्स ज़्यादा होने से लोगों की रियल इंकम कम हो जाती है वास्तरी कामंदनी कम होती है उससे गरीवी बढ़ जाती है इस बात को मैं सरल भाशा में समझाओं तो आप समझ पाएंगे भारत की कहानी मैं ने सुनाई आपको कि यहां 23 स्थोरी 23 स्थोरी के टैक्स अंग्रेजों ने लगाए काले अंग्रेजों ने चाथी सार बढ़ाए अब तरे सब टैक्स कुल भारत में है दुनिया में इंटेश ऐसा है जहां कोई टैक्स नहीं उस देश का नाम है सुच्जरलेंड सुच्जरलेंड नाम के देश में कोई टैक्स नहीं टैक्स फ्री देश है और भारत में त्रे सब टैक्स नहीं अब ये दोनों देशों का अगर branding आप करें तो समझ में आएगा कि गरीबी और बेरोजगारी कैसे बढ़ते है सुट्जर लेंड जहां पर एक भी टैक्स नहीं है वहां के किसी गरीब से गरीब आदमी की कहानी में सुना से है आपको बालू मैं सुट्जर लेंड में सबसे गरीब कौन माने जाता है प्राइमरी स्कूल टीचर Svidserland का Primary School Teacher सबसे गरीब माना जाता है उस देश तो Svidserland के Primary School Teacher की जिन्द भी कैसी है जर आप बताता हूँ तो गरीबी कैसी है वो आपको सबसे होँ Svidserland का कोल भी Primary School Teacher कम से कम अपने धर में दो कार रखता है गरीबी कैसी होती है गरा यह समझे कम से कम दो कार रखता है एक कार पती के लिए एक पत्य पती और कार कम सी होती है मानती है टेंडर्ट नहीं है डबब नहीं नहीं यह वाली कार नहीं होती है कार जो होती है न वो वाली जिसको लॉंसर कहते हैं विट्सु विशु कहते हैं Honda कहले हैं, जो कम से कम 7,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 प्राइमरी स्कूल टीचर के घर में कम से कम दो मोबाइल फोन होते हैं और दो लेंड लाइन फोन होते हैं और सुट्जरलेंड का प्राइमरी स्कूल टीचर हर दिन अपनी पत्नी और बच्चों के साथ किसी फाइव स्टार होटल में खाना खाता है और सुट्जरलेंड का प् प्राइमरी स्कूल टीचर सबसे गरीब माना जाता है अगर वो इस हैसियत का है तो प्रोफेसर कैसे हैसियत के होंगे जरा सोचो अब भारत के प्राइमरी स्कूल टीचर की कहानी देख लो जरा भारत का primary school teacher जिन्दगी में कार तो क्या cycle रख ले तो ये बड़ी बात है और भारत का primary school teacher गलती से किसी दिन पत्नी के साथ किसी five star hotel में एक बार खाना खा ले तो उसके महीने भर की पगार उसे खाने में चली जाए जो भारत का प्राइमरी स्कूल टीचर गलती से अपने माता पिता को विश्व भ्रमण पर भेज दे तो इतना कर्ज उसके सिर्प चड़ जाएगा कि जिंदगी परियन तो उसे उतार नहीं पाएगा जो भारत के प्राइमरी स्कूल टीचर के माबाप कभी बीमार हो जाएं और हॉस्पिटल में भरती हो जाएं तो उनका इलाज भी बिना करज लिए नहीं करा पाएगा और भारत का प्राइमरी स्कूल टीचर जिंदगी बीच जाए 40 साल की नौकरी में अपना घर बना पाएगा ये कलपना की बात होगी जिंदगी भर वो किराए के घर में रहेगा भारत के प्राइमरी स्कूल टीचर की ये हैसियत है और स्विट्जर लेंड की ये हैसियत है कारण क्या है? क्यों है इतना अंतर? स्विर्जर्लेंड का Primary School Teacher अरवपती है, करोड़पती है और भारत का Primary School Teacher रोगपती है उसका कारण एक ही है इसको ध्यान से समझ लिजे स्विर्जर्लेंड के किसी भी व्यक्ति पर कोई टैक्स नहीं लगता है और भारत के Primary School Teacher पर 63 टैक्स लगते है तो होता क्या है? कि आपकी जिन्दगी की जो आमंदनी है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा तो टैक्स में ही सरकार आपसे ले लेती है वो आपके हाथ में नहीं रहता है इसलिए रियल इंकम बास्तरिक आमंदनी बहुत कम होती है और स्विट्जरलेंड के नागरिकों पर टैक्स ही नहीं लगता है तो उन नागरिकों की आमंदनी बहुत ज़ादा होती है इसलिए स्विट्जरलेंड दुनिया के सबसे अमीर देशों में गिना जाता है जन्सन क्या वहां भी बढ़ रही है लेकिन अमीरी के साथ जन्सन क्या बढ़ रही है भारत में जन्सन क्या बढ़ रही है तो गरीमी के साथ बढ़ रही है अब समझने की बात ये है कि स्विट्जरलेंड नागरिकों के उपर तो फिर वो देश कैसे चलता है आपके बन में ये प्रशन आना चाहिए कि हमारे देश में तो हमारे नेता हम को ये बताते है रोज तीवी में विग्यापन आता है न दो छोटे बच्चे आपस में बात करते हैं तो एक कहता मेरे पिता जी तो इतना सर्विस टेक्स देते है तो दूसरा बच्चा पूछ रहा है क्या ज़रूरत है देने की तो टीचर समझा रही है कि ये टेक्स ही तो सब कुछ चलता है देश में ये सड़क चल रही है मोटर गाडियां है ये ब्रिज बन रहे है ये सब देश की सुरक्षा ये टेक्स के पैसे से वाने देश चलता है टेक्स के पैसे से उस विग्यापन के मतलब ये है तो अगर देश टेक्स के पैसे से चलता है तो सुट्जरलेंड में तो कोई भी टेक्स नहीं है फिर कैसे चल रहा है ये बात मेरे समझ में नहीं आती थी पहले फिर मैंने समझने की बहुत कोशिश की और इसके लिए स्विट्जर लेंड का प्रवास भी किया मैं स्विट्जर लेंड गया हूँ ये जानने और समझने के लिए कि बिना एक पैसा टैक्स लिये हुए वो देश कैसे चलता है वहां की सरकार कैसे चलती है नेताओं के खर्च कैसे निकाले जाते है गैडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता है जुडिशिल सिस्टम कैसे चलता है और वहाँ जाकर जब देखा सुना पढ़ा अध्यन किया तो पता चला कि सुट्जर लेंग की सरकार भारत के हरामखोर ब्रश्टाचारी नेताओं के दम पर चलती है आप जानते हैं वो हरामखोरी क्या है भारत के नेताओं की भारत के नेताओं की हरामखोरी ये है कि भारत के नेता भारत में ब्रश्टाचार करते हैं ये आप सब जानते हैं और भारत के नेता कितने ब्रश्टाचारी है ये अब आपको सुनाने की जरूरत नहीं है आपने अपनी आखों के सामने देख लिया है ये हराम कोर नेता इतने निकरश्ट इस्तर पर गिरे हुए है कि हमने उनको संसत में चुनकर भेजा था हमारे सवाल पूछने के लिए सवाल पूछने का भी पैसा खाते है इससे ज़्यादा गिराई की कोई बात हो सकती है गिरावट की हमने जिस काम के लिए संसत में भेजा हमने जिस काम के लिए विधान सवा में भेजा और हम हमारे टैक्स के पैसे का उनके ऊपर खर्च कर रहे हैं पगार के रूप में वो नेता हमारा ही प्रश्ण संसर्थ में पूछने के लिए रिशवत खाते हैं तो ये गिरावट कितनी हैं नेताओं में आथ वन्दाजा लगा लो तो भारत के नेता हर कदम पर रिश्वत खाते हैं और भारत की सरकार खुद कहती है कि प्रतिवर्ष भारत में 77-80,000 करोन रुपए का ब्रश्टाचार होता है माने भारत के लेता और अधिकारी हर साल 77-80,000 करोन रुपए ब्रश्टाचार में खा लेते हैं हर साल राजीव गांदी जब जीवित थे इस देश में तब उन्होंने एक सूत्र दिया था वो ये कि जब मैं एक रुपया दिल्ली से किसी गाउं के व्यक्ति के ऊपर खर्च के लिए भेजता हूँ तो मात्र 15 पैसे वहां तक पहुँचता है 85 पैसे ब्रश्टाचार में चला जाता है सरकार हर साल भारत के नागरिकों के लिए बजट बनाती है और लगब साड़े चार से पांच लाख करोर रुपए खर्च करती है राजीव गांदी फॉर्मूले के अनुसार इसका पंदरे प्रतिशत ही खर्चो पाता है 85 प्रतिशत तो ब्रश्टाचार में ही चला जाता है तो आप अगर ये सोचें तो हर साल भारत में कितने लाख करोर रुपए का ब्रश्टाचार होता है ये सारा जो ब्रष्टाचार हर साल लाखों करोणों रुपए का होता है ये कहां चला जाता है ये सारा का सारा ब्रष्टाचार जो लाखों करोणों रुपए का भारत में होता है ये स्विट्जर लेंड की बैंकों में जाकर जमा हो जाता है भारत के सभी भ्रष्टाचारी लेताओं के सुट्जर लेंड की बैंकों में खाते खुले हुए है स्विस बैंक एकाउंस उनको कहा जाता है अब सुट्जर लेंड देश कैसे चल रहा है बिना टैक्स लगाए हुए वो बात अब आपको समझ में आएगी सुट्जर लेंड में 37 बैंक है भारत में जैसे 40 बैंक है न इस्टेट बैंक ऑफ इंडिया पंजाब नेशनल बैंक सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ऐसे सुट्जर लेंड में 37 बैंक है उनके कुछ नाम है Bank of Geneva, Bank of Zurich, Bank of Surzaland ऐसी 37 बैंके हैं इन 37 बैंकों में भारत के हरामकोर ब्रश्टाचारी नेताओं के खाते खुले हुए हैं हर साल भारत में लाखों करोरों रुपय का ब्रश्टाचार होता है वो प्रश्टाचार का पैसा Surzaland की बैंकों में जाकर जमा हो जाता है अब Surzaland की जिन बैंकों में ये पैसा जमा होता है उन बैंकों को ये Surzaland की सरकार के इंस्ट्रक्शन्स हैं कि पैसा जमा करने वाले किसी व्यक्ति को ब्याज नहीं देना interest नहीं दे ULTA पैसा जमा करने वाले से ब्याज लेना service charge के नाम पर तो भारत के ये ब्रशनाचारी नेता Switzerland में जब पैसा जमा करते हैं तो इन में से किसी नेता को ब्याज नहीं मिलता उस पैसे पर ULTA जमा किये गए पैसे पर Switzerland की बैंकों को service charge देना पड़ता है और service charge कितना है साड़े तीन प्रतिशत से शुरू होकर 16 प्रतिशत तक service charge देना पड़ता है माने ब्रश्टा चार का 100 रुपय अगर Switzerland की बैंक में जमा किया तो 16 रुपय उसका देना पड़ेगा बैंक को service charge में 1000 करोड जमा किया तो पैसा वहां रखते है उस पैसे से जो service charge वो वहां की बैंकों को देते है बैंक वो पैसा अपनी सरकारों को देती है और Switzerland की सरकार उस पैसे से चलती है Switzerland के नागरिकों को कोई tax नहीं भरना पड़ता अर्थाथ Switzerland के नागरिक अमीर है क्योंकि भारत के नेता महा ब्रश्टाचारी और मानसिक रूप से गरीब है इन ब्रश्टाचारी नेताओं के चलते ये देश गरीब है और सुर्जरलाई अमीर है अगर भारत में ब्रश्टाचार नहीं हो, होटाले ना हो, लूट खोरी ना हो, इन नेताओं के द्वारा, अधिकारियों के द्वारा तो आज भी ये देश दस साल के जादा समय में सोनी की चुडिया हो जाएगा अगर ईमान्दारी से हम जितना टेक्स भरते हैं, 7.500,00 करोड रुपए उमान्दारी से ही वो टेक्स का पैसा नेता हमारे विकास पर खर्च करना शुरू करे तो 10 साल में वो 75.000,00 करोड रुपए होता है और 75 लाख करोड रुपए इस दोश को सोने की चुड़िया बनाने के लिए परियाप्त होता है आप समस्कें 75 लाख करोड रुपए का मतलब ये हो गया कि एक-एक भारतवासी को साड़े साथ लाख रुपए देना 107 करोड की आबादी है हर भारतवासी को साड़े साथ लाख रुपए दे दो तो 75 लाख करोड बैठेगा मने हर भारतवासी कम से कम लख पती तो हो ही जाएगा तो इस देश की गरीवी का कारण जनसंख्या ब्रद्धी नहीं है इस देश की गरीवी का कारण हरामकुर नेताओं के ब्रश्टाचार की ब्रद्धी है ये समझने की बात और अब मैं आपसे ये कह सकता हूँ कि ब्रश्टाचार हिंदुस्तान की हर राजनेतिक पार्टी में है कोई राज्किय पार्टी ऐसी नहीं है जो अपने को कहे के हम दूद के धुले हुए है पहले कुछ राज्किय पार्टिया कहती थी के हम को देखो एक बार और भारत के नागरिकों ने उनको देख लिया और पता चला कि वो महा ब्रश्ट निकले दूसरे दस पैसे के बराबर भश्ट थे तो वो पचास पैसे के बराबर महा ब्रश्ट निकले तो अब इंदुस्तान की कोई राज्किय पार्टी ये दम से नहीं कह सकती कि वो ब्रश्ट नहीं है हर पार्टी में ब्रश्टाचार है उपर से लेकर नीचे तक बस अलग बात ये है कि कब कौन पकड़ गया और कब कोन नहीं पकड़ा गया इसका मतलब ये हुआ है कि आज का पूरा राजनेतिक तंत्र ही भष्टाचार के लिए चल रहा है और दुर्भागे से हम कह रहे हैं कि ये लोकतंत्र चल रहा है ये लोग कंत्र कहा है भाई ये तो लूट कंत्र चल रहा है पहले अंग्रेज लूटते थे टेक्स लगा कि आप भारत सरकार लूट रही है आपको टेक्स लगा और टेक्स पर टेक्स आप भरते चले जा रहे हैं आपकी जेब खाली होती चली जा रही है और टेक्स लगने से महगाई बढ़ती चली जा रही है महगाई बढ़ने से गरीब लोगों की जिंदगी तकलीफ में आती चली जा रही है लेकिन हराम पूर मेताओं को ब्रश्टाचार करने से कोई बाज नहीं आ रहा हर साल एक ब्रश्टाचार का मामला कुलता अगले साल उससे बड़ा कुलता है फिर और बड़ा कुलता है और मैं 10-15 साल से देख रहा हूँ जितने ब्रश्टाचारी बड़े बड़े नीता हैं कभी जेल नहीं जाते कभी फासी की सजा नहीं पाते गरीब लोग इस देश में 10-15 रुपई की चोड़ी में जेल में ठूस दिये जाते हैं लेकिन वित्यमंत्री इस तर के लोग यो हजारों करोर रुपई का ब्रश्टाचार करें तो भी जेल नहीं जाते ऐसा नियायतन की इस देश में चल रहा है यह हमारी कानून और नयाय की व्यवस्ता है गरीब आदमी को जेल में डाल दो कोई गरीब आदमी गलती से किसी का मरडर कर दे हिक्षा नहीं थी फिर भी गलती से हो गया तो 14 साल जेल में सरता रहे और यह हराम कोर नेता जान बूच कर 30-30 मरडर करें तो पुलिस उनको पकड़ती नहीं आपको मालूम है हमारी सांसद में 540 सांसद है लोक सभा में उन में से 170 सांसद ऐसे हैं जो नोटिड क्रिमिनल्स है उन में से एक सांसद तो ऐसा है जिसने 37 मरडर किये है और पुलिस उसको पकड़ नहीं पाती और जिस पार्टी में ये सांसद है उसके विपक्षी कहते हैं कि हमने भी ऐसे ही सांसदों को टिकेट भी आगे उनकी पार्टी में 37 मरडर वाला तो हमारे या 35 मरडर वाला तो तीसरे करते हमारे या 34 मरडर वाला 170 सांसत जिनको हतकड़ी लगनी चाहिए था तिहार जेल में होना चाहिए था वो संसत में बेटे हैं कानून बनाने के लिए तुम यहाई कैसे इस्थापित होगा जरा बताओ इस देश में और ये जो हालत लोकसभा की है राज्य सभा की कोई इस से अच्छी नहीं है राज्य सभा में भी बहुत सांसत हैं जिनको देल के अंदर होना चाहिए और जो राज्य सभा लोकसभा की हालत है वो विधान सभाओं की हालत है हमारे भारत की विधान सभाओं में 4,250 MLA's हैं जिन में से 1,870 MLA's, Noted Criminals हैं जिनको जेलों में होना चाहिए उनको विधान सभाओं में कानूम बनाने के लिए रखा गया है और मुझे दुख इस बात का है कि इन Criminals, डके, चोर, उचके, लुचे, लफंगे, बदमाश लोगों के खर्चे बारत के नागरिकों के टैक्स के पैसे से होते हैं आप इमानदारी से हर साल लाकों करोनो रुपए का टैक्स बढ़ते हैं आपके टैक्स के पैसे से इनकी पगार मिलती है, तंका मिलती है, टीए मिलता है, डीए मिलता है और ये हरामकोर इतने नीचे गिरे हुए हैं कि जिस दिन चाहे उस दिन अपनी पगार बढ़ा लेते और संसद में सांसदों की पगार बढ़ाने का विध्यक जबी भी पेश होता है दो मिनट में पास होता है भारत के लोगों के हित रख्षा के लिए अगर कोई कानून बनाना हो तो पचास साल नहीं बनता और संसदों के बेतन बढ़ाने हो तो दो मिनट में कानून बन जाए हमारे भारत की आजादी के समय महात्पा गांदी ने भारत के लोगों से एक वाइदा किया था आज तक नहीं हुआ वो पूरा तो अंदी जी ने कहा था कि जिस दिन भारत में भारत के नागरिकों की सरकार बनेगी उसी दिन गाय की हत्या करने के विरोध में कानून बन जाएगा और पूरे देश में लागू हो जाएगा ये गाय की हत्या रोपने का कानून अठावन साल की आजादी के बाद भी नहीं बना है हर साल साड़े चार करोर गाय की हत्या इस देश में होती है और अभारत के किसी भी राजनेतिक पार्टी को इसमें रूची नहीं है कि गाय की हत्या रोपने का कानून बने लेकिन सांसदों के पगार और भत्ते बढ़ाने का कानून हर महीने, दो महीने, तीन महीने में बन जाता है और यहां तो कानून ऐसे भी बन जाते हैं कि एक व्यक्ती सांसद बना तीन महीने के लिए तो उसको जिंदगी परियंत पेंशन मिलती रहे वो मर गया तो उसकी बीवी को पेंशन मिलती रहे बीवी मर गयी तो बच्चे को पेंशन मिलती रहे माने जिन्दगी भर की ठेकेदारी हो गई अगर एक बार आप सांसत बन गए या विधायक बन गए और बेतन बत्ता तो लेते ही है उसके अलावा फ्री हवाई जाज टिकट, फोकट की बिजली, फोकट का पानी, फोकट का घर क्या-क्या उनको आप कलपना कर सकते हैं जितना चारसो पानसो लीटर हर सांसत को एक साल का फोकट का पेटरोल मिलता है डीजल मिलता है उनके सेक्रेटरीज रखने के लिए बेतन अलग से मिलता है काज़ पेन खरीदने के लिए अलग से पैसा मिलता है बहने भारत के राजा महराजा जिस तरह से लूट खारी करते थे उससे भी कईगनी जादा आजकल सांसत करते है और इसलिए हर नेता सांसर बनना चाहता है और पार्टी में घुसकर टिकट लेना चाहता है पार्टी बले उस टिकट को पैसे से बेचे लेकिन आदमी लेने को तयार है क्योंकि उसे मालूम है कि जितना वो देगा पार्टी को उससे कईवना जादा पाट साल मों मिल जाने वाला है इसलिए राजनी अब एक धंदा बन गई है और इतना निकरष्ट धंदा बन गई है जिसमें वहश्यावरती से भी जादा नीचे की गिरावट आ चुका वहश्याव उनकों मैं मानता हूँ वो नेताओं से अच्छी है क्योंकि जिससे पैसा लेती है राग बर उसी के साथ सोती है ये नेता तो उससे भी नीचे गिरे हुए है जिस पार्टी का टिकट लेके चुनाव जीतते हैं दूसरे दिन किसी दूसरी पार्टी में घुज जाते हैं इन हराम दोरों को बिल्कुल शुरुम नहीं है आप देखो ना करनाटक में दो पार्टियां एक दूसरे को जिंदगी भर से गाली दे रही है जंता दलेस और बीजेपी अब दोनों मिलके सरकार चला रहे हैं ये है राजनीती की नहतिक्ता वैश्याएं भी बहुत इमांदार होती हैं कुछ हामलों में निता तो वैश्याओं से भी गिरे हुए है ऐसे हालात इस देश में है और मुझे बहुत दर्द है ये कहते हुए कि ऐसे ही देश के लिए भगत सिंग की कुरबानी हुई है ऐसे ही देश के लिए उधम सिंग की कुरबानी हुई है ऐसे ही देश के लिए खुदी राम बोस की कुरबानी हुई है और ऐसे ही देश के लिए सुभाश्चंद्र बोस ने भारत छोड़ा सालों साल भटकते रहे कभी जर्मनी, कभी रोस, कभी सिंगापुर और उस भटकन का आज ये नतीजा है कि भारत इतने निक्रस्ट इस्तर के निराओं से घिरा हुआ देश बना हुआ ऐसे देश में आप बोलें तो जनसंख्या बढ़ोत्तरी से गरीबी नहीं है, ब्रश्टा चार बढ़ोत्तरी से गरीबी है जनसंक्य बड़ोत्तुरी से बेरोजगारी नहीं है, ब्षटा चार बड़ोत्तुरी से बेरोजगारी है ऐसे देश में हम रहते हैं कभी-कभी शर्म आती है कि ये देश भगत सींह का है, उधम सींह का है, चंडर शेकर का है जिनोंने सिर्फ अपने जीवन को दाउं पर लगाया इसलिए कि आने वाली प्रजा, आने वाली पीडी सुखी ने अपना जीवन पूरा दाउं पर लगाया पेदा जी सुभाष शंद्र भोस की कहानी आप सब जानते हैं ICS में सेलेक्ट हुए थे, टॉपर थे वो चाहते तो अंग्रेज सरकार की चाकरी करके लाखों करोडों रुपर कमा सकते थे लेकिन ICS में टॉप करने के बाद भी अंग्रेजों की सबसे भूची नौकरी को लाट मार दिया ठोकर मार दिया और इस देश से निकल गए दूसरे देश में जाकर भारत के आज़ादी के लिए संगर्श किया आर्मी बनाई और उस आर्मी से भारत पर हमला भी किया अगर सुभाश्यत्र भूच को ये मालूम होता कि मेरे देश में आने वाले पचास सारे के बाद इतने ब्रश्णाचारी मेता पैदा होते तो क्या वो ये संगर्श करते बहत सिंग में तो 23 साल की उमर में तरह कर लिए आफासी सर जाना है देश के लिए शहीद हो जाए बहत सिंग को अगर ये मालूम होता कि आज़ादी के बाद इतने हराम गुर्श्णाचारी मेता पैदा होंगे तो क्या वगत सिंग अपनी कुर्बानी मेता खुदिराम दोस ने तो अपनी उम्र के पंद्रवे साल में इस देश में शहादत पाई अगर खुदिराम दोस को मालूम होता कि मेरे देश के मेता इतने ब्रश्णाचारी लिख लेगे आज़ादी के बाद तो क्या खुदिराम दोस की कुर्बानी होती और ये दो-तीन नाम तो मैंने आपको ऐसे ही गिनकर बता दिये बहत सीम, हुदंजिंग, खुदिराम दोस जैसे छे लाग चालीस हजार क्रांति भीरते जिनकी कुर्बानियां हुई है जिनकी शादत हुई है, तब ये देश आज़ाद हुआ है 15-47 को आज़ादी ऐसे ही नहीं हो लिए है इस देश को और अंग्रेजों ने ठाल में रखकर हमको आज़ादी भेट नहीं की है आज़ादी लाने के लिए हमने मूल ने चुकाया है, कीमत चुकाई है च्छी लाग चालीस हजार क्रांति भीरों की कुर्बानिया दी है दुनिया के किसी दोश में इतना बड़ा मूल नहीं चुकाना पड़ा आज़ादी के लिए दुनिया अफरीका अंग्रेजों का गुलाम हुआ, साड़े चार सो साल गुलाम रहा सारे चार सो साल की गुलामी से आज़ादी लाने में दुनिया अफरीका में मात्र नब्बे हजार कुर्बानिया हुई है तक्षिनी अफ्रीगा के 90,000 में तो शहादत में शहीद हुए है और भारत में मातर 200 साल की गुलमी में 6,40,000 कुरबानिया हुए और भूजेश भी आजाद हुआ है लेटिन अमेरिका के बहुत सारे देश चिली, कुस्टारिका, कोलंबिया ये सब गुलाम रहे हैं अलग अलग समय पर ब्रिटेन के अमेरिका के लेकिन किसी ने इतनी कुर्बानी नहीं दिये भारत दुनिया का अफिला देश है जिसने अपनी आजादी लाने में 6.40.000 क्राम्तिविरों की कुर्बानी दिये और ये कुर्बानी का मूल बहुत बड़ा है इसलिए दिल्मा दर्द होता है कि आजादी के 50 साले के बाद ऐसा भारत देखने को मिल रहा है जो भेलकर गरीबी बेरोजगारी घुखमरी में डूबा हुआ है जहांके किसान आत्मत्या कर रहे हैं नौजवान बिना रोजगार के सड़कर मारे मारे फिर रहे है गरीबी दिन दिन इतनी बढ़ती जा रही है कि लोगों को जंगलों से बीम कर विशेल उफन खाने पर रहे हैं और उसके बाद उनकी अक्तियाएं हो रही है ऐसा द्रश्य इस देश में देखने को मिलता है अभी लोगों के मन में प्रशनाता है वो यह वो मुझे बार बार कहते है कि राजी भाई यह इतना खराब हो गया है हमारा देश इसको सुधारने का कोई रास्ता है क्या इतना ब्रश्टा चार बढ़ गया है इसको ठीक करने का कोई उपाय है क्या तो मैं सभी को यह कहता हूँ कि भाई दुनिया की कोई भी समस्या ऐसी नहीं है जिसका कोई समाधान ना हो भारत की यह जो समस्या इतनी वड़ी हुई है इसका भी समाधान है लेकिन इसका समाधान आपके पास है राजनेताओं के पास नहीं है आपके पास है, पार्टियों के पास नहीं है आपके पास है, सरकारों के पास नहीं है सरकारें बनती है और पार्टियां देश में सरकार बनाती है वो आप जानते हैं नितांत स्वार्थ के लिए उसके पीछे कोई आदर्ष नहीं होता उसके पीछे कोई माननिता नहीं होती है कोई प्राथमिक्ता नहीं होती है अगर कोई आदर्ष होता माननिता होती प्राथमिक्ता होती तो इस तरह के गटबतन होते कभी जो जित्गी मोरे एक दूसरे को गाली देते हैं वो मिलके सरकार चलाते कभी इस देश ये तो सारी की सारी सरकार है सारी की सारी पार्टिया सब मिलकर अगर कुछ करते हैं तो सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए देश इसमें कहीं भी नहीं तो जरूर आपको ये कहकर समझाएंगे कि हम सब देश के लिए करते हैं ये सब जूट बात है वो जो भी करते हैं अपने स्वार्थ के लिए करते हैं नितांत स्वार्थ के लिए करते हैं क्योंगी देश के लिए करना है तो बिना सरकार में जाए बहुत कुछ हो सकता है बिना सरकार चलाए बहुत कुछ हो सकता है बिना पार्टियों में जाए बहुत कुछ हो सकता है बहुत सारी लोग हैं जो देश के लिए बहुत कुछ करते हैं सभी सरकारों में नहीं जाते हैं सभी पार्टियां नहीं चलाते हैं, सभी सरकार भी नहीं चलाते हैं बिना सरकार में जराएं, बिना राजने की दल बनाएं हम देश के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं तो मैं आप से यही निवेदन करने आया हूँ बताता हूँ यह देश बहुत अमीर देश था बहुत पैसेवादा बेश ये और मेर फिजुषे को लिए Nice देता हूं देयोब को congregation the भारत के पारिंचे पच्छे वी साल वे मैंने एक थिप किये हैं अलग अलग स्थानों से गून-गून कर लंदन में एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी है House of Commons Library उसका नाम है उस House of Commons Library में भारत के बारे में लाखों दस्तावेज हैं उन में से 50,000 हम लोगों ने इकटे किये उन दस्तावेज बताते हैं अंगरेजों के आने के पहले तक इस देश की आमन्दनी पूरे दुनिया की आमन्दनी का 35 परतिशत होती थी माने जो Total World Income है पूरे विष्व की जो सकल आमन्दनी है उसका 35 परतिशत आमन्दनी अकेले भारत की थी और दूसरी जानकरी, कि दुनिया के बाजार में जितना सामान बिखता था, उसमें भारत का सामान 33% बिख्री होता था म appelle वर्ड मारकेट में भारत का जो एक्सकोर्ट था वो 33% होता था अब विश्चु के बाजार की कुल आमगनी का 35% बारत का था और विश्यु के बाजार में जितनी वस्तुएं बिक्ती थी उसका 33% भारत बेचता था इसका मतलब क्या हुआ विश्यु की लगबग एक तिहाई आमंदनी भारत के पास थी और विश्यु का लगबग एक तिहाई एक्सपोर्ट भारत के कपजे में था दूसरा कोई देश अगर भारत के सार्णे था competition देने वाला था वो चीन था विश्यु की कुल आमंदनी का 27% हिस्सा चीन के पास था 35% भारत के पास था विश्यु के बाजार में कुल 22-23% सामान चीन के लिखते थे 33% सामान भारत के लिखते थे अब जब कोई देश इतना ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है तो ये कैसे संबब हो सकता कोई देश से मिरियाद हो रहा है तो ये कभी संबब होता है जब उस देश में उत्पादन हो नहीं तो मिरियाद किस चीज का करें अगर production नहीं है तो आप export क्या करें इसका अर्थ यह हुआ कि 33 प्रजिशत एक्सपोर्ट था वर्ड मार्केट में तो हमारे यह प्रोडक्शन कुछ होता होगा तो मैंने वह जानने की कोशिश की तो पता चला 36 तरह के इंडस्ट्री इस देश में चलते थे जब इंडस्ट्री नहीं थी इंडस्ट्री शुरू हों 1760 के बाद जिसमें वो कहते हैं के हमारे यह इंडस्ट्री रिवल्यूशन आया और भारत में इंडस्ट्री इस चलती थी अंग्रेजों के आने के बहुत साल पहले से और यहां जो 36 तरह के उद्योग चलते थे उसमें सबसे बड़ा उद्योग था लोहा बनाने का उद्योग स्टील बनाने की इंडस्ट्री भारत की सबसे बड़ी होती थे और लोहा सबसे अच्छा भारत में इसलिए बनता था क्योंकि रोहे बनाने के लिए जो कच्छा माल लगता है आईरन ओर तो सबसे अच्छे क्वालिटी का भारत में ही है भारत में चार-पांच राज्ये ऐसे हैं जहां बेस्ट क्वालिटी आईरन ओर निकलता है एक करनाटक है दूसरा जारखंड है तीसरा आपका परोसी 36 गवड़ है चौथा एक राज्ये है बहुत छोटा सा उसका नाम है गुआ ये चार राज्यों में बेस्ट क्वालिटी आईरन ओर निकलता है और एक पाच्वा राज्ये है जहां कुछ कम क्वालिटी का आईरन ओर निकलता है वो है मद्व प्रदेश और अभी पता चला है कि ओड़ी सामें भी बहुत अच्छे कच्छे लोहे का भंडार है जिसको निकालने के लिए और स्टील बनाने के लिए बाहर के देशों की कंपनियां जीब लपलपाते यहां उडिसा में आ रहे हैं आपने देखा अभी नवीन पटायक सरकार ने जो समझोते किये हैं विदोशी कंपनियों के साथ लोहा बनाने के लिए इसकील बनाने के लिए यह बाहर की कंपनियां क्यों आ रहे हैं वो पॉस्को इसकील यहां क् कि अभी पता चल गया थोड़े दिन से कि उडीसा में भी लोहे का भरपूर भंडार है अभी तक यह माना जाता था कि 36 गर में ही कच्चा लोहा है जारखंड में है, करनाटक में है गुआ में है, मधिप्रदेश में अब पता चला उड़ीसा में भी बहुत अच्छा लोहा है और उची क्वालिटी का है इसलिए हर विदेशी कंपनी की नज़र उड़ीसा पर लगी हुई है कि यहां आओ और कच्चा लोहा निकालो खोद कर और उसको दुनिया वर्मे एक्सपोर्ट करो और उससे उना खकमाओ भारत में ये लोहे की उद्द्योग हजारों साल पुरानी है और लोहा बना कर हम बेचने का काम बहुत साल से करते रहे हैं और भारत का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट हजारों साल तक लोहे का ही रहा है और आप सूचो कि जब हम लोहा बेचते थे आज से 500 साल पहले तो बदले में हमको सोना मिलता था चांदी मिलती थी हीरे जवाराग मिलते था उस जवाने में क्या होता था करंसी नहीं चलती थी रुपया नहीं चलता हम लोहा बेचते थे बदले में सोना मिलता था लोहा बेचते थे चांदी मिलती थी लोहा बेचते थे हीरे जवाराग मिलते थे आप सोचो दुनिया में ऐसा भी धेश था जे लोहा बेच कर सोना कमाया और 1700 हमने लोहा इतना बेचा कि भरपूर मात्रा में इस देश में सोना आ गया और सोना इतना जादा आ गया कि भारत के नागरिपों ने सोने का नसिर्फ अपने जीवन में इस्तेमाल किया बलकि बचे हुए सोने से इस देश में मंदर बना दिये सोने के मंदर इसी भारत में मिलते हैं दुनिया के किसी देश में सोने की मस्जिद नहीं है दुनिया के किसी देश में सोने का गिरजागर नहीं है सोने के मंदर इस देश में है और आप क्या मानते हैं कि कितने सोने के मंदर हैं मैं जब भारत के विद्यारतियों से पूछता हूँ बताओ भारत में कितने सोने के मंदिर हैं तो कहते हैं अम्रत सरका सोन मंदिर एक बस इसके आगे बताओ तुम आलूम ही नहीं भारत के दस्तावेज बताते हैं कि भारत में 23,80,000 सोने के मंदिर हैं और इन मंदिरों में या तो मंडपम सोने का है या तो छत्रपम सोने का है या तो दरवाजे सोने के है या तो खेड़किया सोने की है या तो दीवारों पर सोने की कारीगरी की गई है या तो भगवान की सोर्थि पूबर लगाहुआ च्छत्र सोने का है यह दानपात्र सोने का है या रेलिंग शोने की है ऐसे 23Lat से ज्ञादा मंदिर है जो सोने के स्टेवाल से बने चैंअ और इन मंदिरों और अब अभी कितना सोना आता है और 500 साल पहले कितना आता होगा कल्पना करें। एक मंदिर है तिरुपती बाला जी का जहां हर साल आज भी 3500 किलोग्राम सोने का दान आता है। इतने गरीवी के बाद भारत में। भारत में जब 44 करोर बोग गरीवी की रेखा के नीचे रहते हैं तब इस देश में एक मंदिर है तिरुपती बाला जी जहां हर साल 300 किलो सोने का दान आता है। दूसरा मंदिर है वैशनो देवी का जहां हर साल 280 किलो सोने का दान आता है। ऐसे भारत में हजारों मंदिर हैं जब 500 साल पहले भारत दुनिया का सबसे अमीर देश था तब इन मंदिरों में कितना सोने का दान आता होगा सोचो अब गरीबी के समय में इतना आता है तब कितना आता है और आपको शाहिद मालूम में ये फिरुपती बाला जी के सोने के दान का मने फिरुपती बाला जी के मंदिर में आई हुए सोने के दान का आंदर प्रदेश की सरकार अपने बजट के लिए इस्तेमाल करती है ये इस्तिती हमारे मंदिरों की है तो कोई देश सोने के मंदर कब बनाता है जब उस देश में जरूरत से ज़्यादा सोना आता है और जरूरत से ज़्यादा सोना भारत में कहां से आया भारत की जमीन में तो सोना पैदा होता नहीं है भारत में सिर्फ एक जिला है करनाटक में कोलार जहां सोना निकलता है बाकी तो कहीं सोना निकलता नहीं है ये सारा सोना विदेशों से आया है और पिछले हजार साल जो हमने निरियात किया लोहे का एक्सपोर्ट किया उसके बदले में ये सोना पाया है ऐसा देश रहा है भार दबाओं का निर्यात इस देश से बहुत उचे इस्तर पर होता था दबाओं का निर्यात बहुत होता था आयरुवेद में 36 तरह के प्रोड़क्स ते जिनका एक्सपोर्ट होता था उसके बदले में सोना चांदी हीरे जवारात मिलते थे और वो पैसा इतना अधिक था कि ये समरुद दुशाली देश बना और ये सोनी के चुड़िया देश बना और ऐसे इतनी बड़ी लूटवार एक-एक मंदुर की हुई तो संपत्ती कितनी रही होगी समरुद भी कितनी रही होगी तो ये समरुद दुशाली देश था, पैसा वाला देश था, श्रीमंत देश था, इसलिए विदेशी इसको लूटने के लिए आए, कुछ विदेशी आए अपनी सेनाएं लेकर इस देश को लूटने के लिए, कुछ विदेशी आए जिन्होंने सेनाएं लूटने के बाद इस सब लुटे रहे चाहे अंग्रेज हों चाहे फ्रांसीसी हों चाहे दच लोग हों चाहे मुगल बादशा रहे हों चाहे खेबर दर्रे से आने वाले इसलाम को मानने वाले आजा रहे हों ये सब लुटे रहे थे, लूटने आये थे इस देश को, कोई देने के लिए नहीं आया था कुछ, यहां से ले जाने के लिए आये थे और ये लूट होती रही और हम मूर्ख लोग हिंदुस्तानी अपने को लूटवाते रहे और इस लूटवाने में हमारा जो एक सिद्धान्त था वो सबसे ज़्यादा मदद करता रहा अतिती देवो भवर जिसको भी कहो अतिती देवो भवर माने कोई भी मिदेशी लुटे रहा आया अतिती देवो भवर आजाओ भाई, खीरुपुडी खाओ, लूट के लेके जाओ इस देशू इतिहास के दस्तावेज बताते हैं कि दक्षण भारत में केरल राज्य में काली कट का एक राजा था जामुरीन उसने वासको डिगामा को बुलाया अतिती देवो भवे वासको डिगामा ने पूरे काली कट को लूटा और जामुरीन की हत्या करके वो काली कट का राजा बन गया वासको डे इतिहास के दस्तावेज बताते हैं कि गुजराथ में सोबनाथ की राजा ने महमूद गजनवी को बुलाया अतिती देवो भवे और महमूद गजनवी ने सोबनाथ की राजा की हत्या की और मंदिर को लूट कर 17 साल लगातार संपत्ती ले जाता रहा अतिती देवो भवे हमको यो मालूम ही नहीं है कि अतिती लुच्छे होते हैं, लफंगे होते हैं, लपट होते हैं, बलातकारी होते हैं, लुटेरे होते हैं, डाकू होते हैं हम मानते रहें कि अतिती तो देवता होते हैं, होते तो सत्योग में, कल्योग में नहीं राम चंद्र जी का जमाना था तो अतिती देवा भवे होते होंगे क्रश्न के जमाने में अतिती देवा भवे होते होंगे आज गोर कल युग में अतिती खतरनाक भी होते हैं और हम अगर ये समझ पाते तो शायद अंग्रेज हमको लूट नहीं पाते और मुगल राजाओं की सल्तनत इस देश में चल नहीं पाती चुकि हम ये समझ नहीं पाए कि अतिती भी लोटेरे होते हैं डाको होते हैं चोर बिचे के लुचे लफंगे होते हैं हमने हर अतिती को आने दिया और लूट कर ले जाने दिया और ये सिलसिला चलता रहा लगबत दस्वी शकाफदी से लेकर 1947 तक अब क्या हुआ? अब हमारे देश में फिर नेता ऐसे आगए हैं जो विदेशियों को कह रहे हैं अतिती देवो भवे आजाओ उपन रूट के लेके जाओ इस देश हमारे जो वरतमान प्रदान मंत्री है न मनमौह सिंग ये तो बाहरवालों को बुलाने के चैंपियन है नवीन पट्टायक डिप्टी चैंपियन है और ये दोनों जाते हैं विदेश यात्राओं पर और विदेशियों को बुला बुला के लाए आउ भाई उडीसा君 लूट के लेके जाऊ आउ भाई पूरे भारत को लूट कर लेके जाऊ यह मनमौह सिंग बीचले साल 8 जॉलाई समे 2005 को लंदन गए लंदन में Oxford University में इनोंने एक भाशन दिया Oxford University ने मनमौह सिंग को डॉक्टरेट की डिग्री दि तो बदले में इनों ने वहाँ भाशन दिया और भाशन सुनेंगे तो आपका शरम से सिर जुग जाए ऐसा भाशन दिया मनमाहन सिंग ने कहा कि हमने 400 साल पहले अंग्रेजों के लिए भारत का दिर्वाजा खोला था आपकी इस्ट इंडिया कंपनी आई थी भारत को 200 साल उसने लूटा था मैं दुबारा निमंतर देने आया हूँ मैंने भारत के सारे दरवाजे खोल दिये हैं आप आईए और भारत को लूट कर लेके जाए ये मनमा हुन सिंग का भाशन 8 जुलाई सन 2005 को आक्सफोर्ड युनिवरसिटी में बोला गया अगले दिन 9 जुलाई 2005 को लंडन के सब अख़वारों में छपा कि भारत वासी 107 करोड लोगों को चुलू बर पानी में डूब मरना चाहिए जो उनका प्रधानमंत्री इतनी गुलाम मांग सकता का है जो अभी भी अंग्रेजों को भुला नहीं है और फिर भुलाने आ गया कि आओ और इस देश को लूट के ले जाओ और आप जानते हैं कि ये व्यक्ति जबसे प्रधानमंत्री बना है तब से हर छेत्र इसने व्यदेशियों की लूट के लिए खोल दिया है भारत में आईए कोई भी छेत्र में लूटने के लिए आपका स्वाबत है तो अब परिणाम चाहुआ ये व्यक्ति जो आज भारत का प्रधानमंत्री है ये ही व्यक्ति लगवग 5-6 साल तक वित्तमंत्री भी रहा इस देश का 1991 से 96 तक इसने भरपूर मात्रा में विदेशी कमपनियों को बुलाया फिर इसके बाद जितने भी वित्तमंत्री आए उन्होंने भी इसी के रास्ते पर चलने का काम किया यश्वन सिना आये उन्होंने भी विदेशीयों को बुलाना शुरू किया लूट करवाने के लिए तो पिछले 10-12 वर्षों से इस देश में नीती चला दी है उसका नाम है globalization, liberalization, privatization और उसमें विदेशीयों को बुला रहा है लूट लूट के लेके जाओ, सारे दर्वाजे खूल लिया है लूट के और कितनी बड़ी लूट हो रही है इस देश की कुछ उधारन आपको देता हूँ, ताजा ताजा अभी थोड़े दिन पहले आपने देखा भारत के हवाई जहाँ उतरते हैं और जहाँ से चड़ते हैं हवाई अड़ों को लूट करने के लिए विदेशियों को खूल लिया है दिल्ली का हवाई अड़ा और बंबई का हवाई अड़ा दोनों विदेशी कमपनियों को लूटने के लिए दे लिया है आप जानते हैं ये दो हवाई अड़ों के पास 44,000 एकर जमीन है आप जिरा ध्यान से सुनना दिल्ली हवाई अड़ा और मुंबई हवाई अड़ा दोनों के पास 44,000 एकर जमीन है और एक एकर जमीन की कीमत 2 करोर रुपए है माने दोनों हवायदों के पास लगबग 90 से 95 जार करोड़ रुपई की जमीन है और इन दोनों हवायदों को विदेशी कमपनियों को मात्र साड़े 5,000 करोड़ रुपई में दे दिया है ऐसे लूटने के लिए इस देश को खोल दिया और अब जिस सरकार में ये सारा धंडा किया गोरग धंडा किया कि दिल्ली और गुंबई के हवायदों विदेशी कमपनियों को दे दिये वो विदेशी कमपनियां कह रही है कि हम यहां हर साल 15,16 करोड़ रुपई कमाएंगे चालीस साल के लिए उनको दुनों हवायदे मिल गए तो चालीस साल में 80 से 90 हजार करोड रुपई लूट कर लेके जाएंगे वो यहां ऐसे हमारा देश चल रहा है और भला हो कम्मिनिस्ट पार्टियों का जिनोंने ऐसे लूट खोर प्रधान मंत्री की सरकार को समर्थन दिया मिले बहुत सारे कम्मिनिस्ट मित्र है CPI में CPI में मैं गहता हूँ आप सरकार गिराते क्यों नहीं खुले आम यह सरकार विदेशियों के हाथ में देश की लूट करवा रही है 44,000 एकर जमीन जो 90,000 करोर रुपई की है आज के बाजार मूली पर उसको मात्र पास से 6,000 करोर में विदेशियों को बेच दिया जिस सरकार ने और आपका खुन अभी भी नहीं कौलता है सरकार से समर्थन वापस क्यों नहीं लेते गिराते क्यों नहीं इस सरकार को तो कमिनिस को कहते हैं ये सरकार जाएगी तो दूसरी आएगी तो आने दो और दूसरी सरकार भी ऐसा करे तो उसको भी गिराओ तीसरी करे उसको भी गिराओ और तब तक गिराते रहो जब तक कोई ठीक सरकार इस देश में नहीं आजाए आपको क्या पड़ी है आपको तो सप्ता में जाना नहीं है आपको तो कुर्सी पे बैटना नहीं है आपके बन में तो सप्ता का लोग नहीं है लालच नहीं है तो पिर आप इस सरकार से मोह क्यों करते हैं इतना गिरती है तो गिरने तो कौन सी ऐसी खास बात है सोनिया गांधी में कॉंग्रेस में राहुल गांधी में जिसका मोह आपको जगर के बेटा हुआ है कि हम इस सरकार को गिरने नहीं देगे बले देश को लूटने देए सरकार हम इसको गिरने नहीं देगे ऐसी लूट खोरी मची है आप सोचो दो हवायट बे की दो बड़ी विदेशी कंपनिया आ गई एक अफ्रीका की है और एक यूरोप की है दोनों लूटेगी लूट के यहां से पैसे लेके जाएगे हवायट बे को विदेशी कंपनियों के लिए खोन दिया टेली कम्यूनिकेशन विदेशी कंपनियों के लिए खोन दिया टेली कम्यूनिकेशन कितना जबरजस्त लूट मारी का छेतर है आपको अंदाजा है इस टेली कम्यूनिकेशन में विदेशी कमपणियों को इन्हों ने बुलाया हच कमपणिय आई फिर इसके बाद तीन चार और विदेशी कमपणिय आई इन कमपणियों ने आपको याद है एक एक मिनट की कॉल 16 रुपई में करवाई है आपको एक मिनट बात किया आपने एर टेल के फोन से हच के फोन से तो 16 रुपई दिया है आज एक मिनट की बात आपको 2 रुपई में 3 रुपई में हो रही है आप सो चो कितना लूट मार किया है इन लोगों जो आज एक मिनट बात फोन पर 3 रुपए में हो सकती है तो आज से 3-4 साल पहले भी वो 3 रुपए में होती थी लेकिन उसमें 14 रुपए लूटा जाता था आपकी जेप से ये ग्लोबलाइजेशन नहीं हुआ लिबरलाइजेशन नहीं हुआ लूट का खुला खेल हुआ है इस देशों टैली कमिलिकेशन में भेंकर लूट किया इनों में भारत के और उसमें पूरी 100 प्रतिशत विदेशी पूजी निवेश की खुली छोट है हlor सेक्टर को लूट के लिए चोड़ दिया विदेशी ओंकर है उसके लिए दर्वाज पूर रहे हैं परिडाम क्या हुआ 400 साल पहले एक कंपनी आई थी लूटने के लिए अब भारत में 4,000 कंपनी आ गई लूटने के लिए 400 साल पहले एक कंपनी लूटती थी हर साल 70 करोड स्टेडलिंग पाउंड अब 4,000 कंपनी लूटती हैं हर साल 1,000,000 करोड रुपर से जादा का धन आजादी के पहले जितनी लूट होती थी, आजादी के बाद उससे हजार गुनी ज़ादा हो रही है और हम ताली पीट रहे हैं, सोतंति का दिवस मना रहे हैं, 26 जन्वरी मना रहे हैं और लूट कितने बड़े प्रमाने पर चल रहे हैं आप ज़रा छोटे-छोटे हिसाब लगा के देखो अमेरिका की कुछ कमपनियां आई हैं भारत में बटाटा चिप्स बेचती हैं बटाटा चिप्स माने आलू का चिप्स पटेटो चिप्स एक पैकेट खरीदो पंदरे रुपए का आता है और उसमें आलू का चिप्स पटेटो चिप्स मात्र पंदरे ग्राम ही निकलता है एक बार मैंने एक आलू के चिप्स का पटेटो चिप्स का पैकेट खरीदा रफल्स नाम के ब्रेंड नेम से विकता वो अमेरिकन कंपनी का है जैसे ही उसको खोला तो उसमें आदे से जादा हवा निकल जाते है पटेटो चिप्स को बहुत कम है हवा उससे जादा है फिर मैंने खोल के उसको बजन कराया तो पंदरे ग्राम आलू का चिप्स निकला उसमें और पंदरे रुपई का मैंने तुरंद हिसाब जोड़ा कि अगर पंदरे रुपई का पंदरे ग्राम आलू का चिप्स है का माने एक किलो आलू का चिप्स हजार रुपए का है माने एक हजार रुपए किलो पटेटो चिप्स बेच रही है एक विदेशी कंपनी जिसको आलू मिलता है इस देश में दो रुपए किलो तीन रुपए के में हमारा किसान आलू पैदा करें तो वो बेचता है दो आसके लोग वही आलू का चिप्स खा रहे हैं उनके घर में उनकी अम्मा के हाथ का बनाया हुआ आलू का चिप्स है लेकिन उनको पसंद नहीं आता क्योंकि अम्मा के हाथ का है क्योंकि अम्मा भी पसंद नहीं आती है अब तो उसके हाथ का आलू का चिप्स क्यों पसंद तो विदेशी कंपनी का बनाय हुआ आलू का चिप्स खा रहे हैं और करें हम तो बहुत स्मार्ट हैं कितने इडियट हैं जरा इसकान गाज़ा लेगा कि परदेशी कंपनी आई है वो पानी बेच रहे पंद्र रूपई लीटर की पानी की बोतल एक्वाफिना अब पंद्र रूपई लीटर का पानी बिखता है मेरे गाओं में गाय का दूद 10 रूपई लीटर का बिखता है गाय का दूद 10 रूपई लीटर पानी 15 रूपई लीटर और वित्मंत्री को पूछो क्या हो रहा है तो कहते हैं development हो रहा है देशी पानी सस्ता दूद महरां पानी वहीं है 생ね और उसको पूछे भाई Strengthnow garant satisfied और उसको पूछ हो बारेका से लाती है नहीं घबरक्री बारानी गारत कल दونता लेकर जांडिन पानी तो फोकट में मिलता है बारिश होती है तो इंदर देवता हमको पानी देते हैं फोकट में देते हैं उसका कोई खर्चा नहीं यह कंपनी उसको बोतल में भरके 15 रुपय लीटर में बेच लेती है सोचो कितने 1000 प्रतिशत मुना एक परदेशी कंपनी विदेशी कंपनी लगाने वाले कितने मूर्ख है मैं उनको पूछता हूं क्यों लगा रहे हूं यह फेरल लव्ली करते हैं अच्छा फेरल लव्ली लगाने सब गोरे होते हो तो अफरीका वाले अभी तक काले कैसे रहे हैं मैंने एक बार कुछ पढ़े लिखे इडियट क्लास के लोगों के लिए एक परिक्षन किया एक भैस को चार साल फेरल लव्ली लगाया रगण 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 तो लगण आज तक वो गोरी नहीं हुई काले की काली है फिर भी पढ़े लिखे इडियट्स को समझ में नहीं आता कि ये फेरल लव्ली से कोई गोरा नहीं होता जो गोरे हो जाते तो भैस नहीं हो जाते हैं और ये फेरल लव्ली का रेट क्या है पचीस ग्राम चारीस रुपए की हैं 50 ग्राम 80 रुपए की 100 ग्राम 160 सोले सो रुपए किलो की क्रीम चुपर के सोचते हैं हम बहुत स्मार्ट है इडियोट है कि स्मार्ट है अभी ये तैक करना पाथ कुछ विदेशी कंपनिया टूथ पेस्ट बेचते हैं कॉल गेट क्लोज अप एप्सडेंट सिवाका फॉरेंस सो ग्राम डूथ पेस 27 रुपए का है एक किलो हो गया 270 रुपए का अब पढ़े लिगे मुर्ख लोग क्या करते हैं 270 रुपए किलो डूथ पेस्ट खरीब के और मुह में रगड़ते और वाश वेशन में थूखते कैसे पागल लो 270 रुपए किलो की चीज रगड़के थूक है पर 1500 रुपए किलो गायगे रोटी ऐक के खा रहे हैं केहते हैं जी हम बहुत स्मार्ट हैं ने हैं ज्यादा इस्मार्ट बनो पूछते क्या करें में दो हुदें यह 270 रुपए किलो का इतना मेह्णा तूथ पस्त है इसको क्यो ठूपते हो यही रोटी पे लगा-लगा के कर जो के काया बिन कर नहीं कि सब्सक्राइब कि क्या दैना है तब देड़ code के निन कोई कहानी इस देश की कहो लिमिट नहीं है इतने लूट खोरी में सबसे ज़्यादा पड़े लिखे लोग शामिल एक विजेशी कंपनी आई है पेपसी कोला दूसरी है कोका कोला वो पानी की बॉटल बेच बेच के लूट रहे हैं इस देश को 10 रुपए की बॉटल बेचते हैं जो 70 पैसे में बनती है विज्याबन का खर्च 30 पैसे आता है टैक्स एक रुपए जाता है एक रुपए दुकानदार को मिलता है माले कुल तीन रुपए खर्चा कंपनी का होता है बॉतल दस रुपए में बेचते हैं और पीने वाले उसको सात रुपए मुनाफ़ा एक बोतल पे उनको होता है हर साथ सो करोर बोतल बेचते हैं और पाँच जार करोर लूट के ले जाते है इस देशु और जो भी यह पेपसी कोका कोला पीते हैं उनको मैं पूछता हूँ भाई क्यों पी रहे हों 5.000 करोर रुपए देश का मुकसान हो रहा है तो कहते हैं हम इसलिए पीते हैं कि आमिर खान बोलता है ठंडा मतलब कोका गोला यह बोलने का तीन करोर मिलता है और आमिर खान कुद कहता है कि मुझे पैसा मिले तो मैं कुछ भी बोल सकता हूँ पैसे के लिए यह सिनेवा में नाच गाना करने वाले लोग क्या क्या करते हैं मैं एक उधारम देता हूँ अमिता बच्चप जो अभी बहुत बहुत कर रूप से बीमार है थोड़े दिन पहले तक यह कैटबरीज चॉकलेट का विग्यापन करता था कैटबरीज एक मिदेशी कंपणे उसके चॉकलेट में कीड़े मिलते हैं बार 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 ऐसा हुआ है कई बार इसके ऊबर केश चले लिगन हर बार कमपणी अमिता बच्चप को पैसा दे के बुलवाती है कि कैटबरीज चॉकलेट बहुत अच्छा है तो अमिता बच्चन मिग्याबन में क्या बोलता था अभी बीमार होने के पहले तक एक छोटी बच्ची आती है उसको बोलता देखो मैं 63 बरस से कैट्बरीज चॉकलेट खाता हूं तुम भी खौँ माने ये एकदम अच्छी है सुरक्षित मैंने एक दिन सोचा ही अमिता बच्चन क्या बोल रहा है 63 बरस से कैट्बरीज चॉकलेट खाता है और अमिता बच्चन का कुल उम्र 63 बरस है और 63 बरस से कैट्बरीज चॉकलेट खाता है इसका मतलब क्या हुआ जिस दिन उसका जनम हुआ उसकी अम्मा ने सीधे उसके मूँ में rubbery का énormément क्रेश चौकलेट थिए उसकी अम्मा ने दूद नहीं बिलाया, सीधे rubbery चौकलेट थिलाया और यही परिणाम हुआ कि अमिता बच्चन इतना गंभीर बीमार हुआ जो अम्मा गदूद पिया होता तो यह बीवारी क्यों आते हैं पैदा होते ही केट पर इस चॉकलेट खाया तो आपरेशन करना पड़ा हाथे काट के निकालना ही पड़ी है उसके आपको मालूम है विता बच्चन का क्या ओपरेशन हुआ है ismaus को काट के निकाना पड़ता है अंतरियों को काटके इंटेस्टव काटन निकालना अपड़ता क्योंकि वो सर जान है वही हुए उसके तो आप सोचो विग्यापन करने वाले आपर खान हमिता बच्चन सल्मान आप और यह तो इसे हैं अदिन है, comment और सलमान खान हमेशा दान्स करता, टिशर्ड उतार देता, एक बार हमनों उसको पूछा भाई तुम laying यह बान्स की क्यों करते है तुमको कुछ खाज हो गई, खुज्ली हो गया है तो कितना सत्तर लाग तो मैंने का बाई सत्तर लाग मिलता तो शट उतारते हूं है पैंट उतारेगा दो करोड मिलेगा तो कुछ भी उतारेगा उसको कोई शरम नहीं है उसको पैसा चेहे ये सिनेमा में नाजगाना करने वाले पैसे के लिए विग्याफन करते हैं और भारत के पढ़े लिखे मूर्ख लोग ये विब्याफन देखकर विजnesी चीज़े खरीथे हैं और सोचते हैं कि इसम時 quality है वास्तव में quality नहीं है क्योंकि जिन वस्तुओं का विग्यापन होता है उनमे क्वालिटी नहीं होती और जिन वस्तुओं में क्वालिटी होती है उनका विग्यापन नहीं होता आपने कभी TV चैनल पर गन्य के रस का विग्यापन देखा नीगु की शिकन जी का विग्यापन देखा संत्रे की रसका, मुसम्मी की रसका विग्यापन देखा नहीं क्योंकि इन सभी में क्वालिटी है पेपसी कोग का भेंकर विग्यापन है क्योंकि क्वालिटी नहीं है क्वालिटी क्यों नहीं है क्योंकि पेपसी कोग बनता है जिस chemical से वो chemical बहुत खराब है Pepsi Coke बनाया जाता है 14 chemical से उसमें से पहला chemical है Phosphoric Acid Phosphoric Acid से दुनिया में दोई चीज़े बनती है एक तो Pepsi Coke ता कोला बनता है दूसरा Toilet Cleaner Phenile बनता है Harpik आपने देखा विग्यापन आता Harpik Best Quality Toilet Cleaner एक दम जगा जग संडास को साफ करता है Harpik क्योंकि Harpik में Phosphoric Acid है वही Phosphoric Acid Pepsi Coke में भी मिलाया जाता है जिस दिन मुझे ये पता चला कि Harpik और Pepsi दोनों की क्वालिटी बराबर है उस दिन मैंने मेरे घर में Pepsi से संडास साफ करके देखा बहुत अच्छा साफ हुआ मैंने एक बार क्या किया मेरे घर में 30 दिन एक महीने टोईलेट साफ नहीं किया वह बहुत गंदा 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 हो गया फिर मैं एक बोटल पेपसी खरीद के लाया टोईलेट पोट पे स्प्रे किया दो मिनट के बाद पानी से धोया तो जका जक सफेड, white and white उस दिन से मैंने विज्यापन करना शुरू किया ठंडा मतलब टोईलेट क्लीनर अब मुझे बहुत दुक होता है कि पड़े लिखे इडियट लोग इस टोईलेट क्लीनर को पीते रहते है और अकेले नहीं पीते घर में आने वाले अतिथी को भी पिलाते रहते एक तरफ कहते अतिथी दे होता होता उसी को संडा साफ करने का पानी पिलाते और अतिथी भी इतने मूर्ख हैं कि घर में घुसते ही कहते ठंडा लाओ मैंने टॉइलेट की दूर पिलाव और कहीं कहीं मैंने देखा ज्यादा पड़े लिखे लोगों को अगर ये पेप्सी को फोकट में मिले तो 20-20 बाटली गटक लेते फोकट में मिल रहा है तो क्या संदास साफ करने का फिरोपी ये हिंदुस्तान पड़े लिखे लोगों ने बिगाड़ दिया है मैं आपको पूरी गंभीरता से कह रहा हूं मैंने मेरी जिन्दगी में आज तक बिना पड़े लिखे नागरिक को पेप्सी पीते नहीं देखा जो व्यक्ति अनेजुकेटिड है इस्कूल नहीं गया कॉलेज नहीं गया वो हाइली इंटेलिजेंट है वो गन्य का रस पीता है संत्रे का रस पीता है मुसम्मी का रस पीता है नीवु के शेकंजी नारियल का पानी कुछ नहीं मिलेगा शुद्ध पानी पीता है लेकिन पढ़ा लिगा ईडिय एट eni पिप्फि पीता है पो पीता है तमसफ पीता है और दूसरों को भी पिला फोकट में में ले तो बाटली पिपली गटक जाओ परिणाम क्या होता है परिणाम होता है प्पेसि कोग, थमसफ, लिंका, सिट्रा, मिरिंडा ये जितने भी soft drinks हैं इनके तुष्परिणाम बहुत नहीं करें अब मैं आपको एक गंभीर बात पताता हूँ भारत देश में हम लोगों ने Pepsi Coca Cola Company के खिलाफ दिल्ली के सुप्रीम कोट में एक केस करवाया पहले हमने High Court राजिस्थान में किया बाद में सुप्रीम कोट बिल्ली में किया उस मुकदमे में हमने Pepsi Coca Cola Company को ये कहा कि आप सिद्ध करो कि आपका ये जो पानी है ये soft drink है इसमें ऐसे कौन से chemical हैं जो इसको soft बनाते हैं तो ये मुकदमा चला company उसमें हार गई हम जीत गए क्यों हार गई क्योंकि भारत सरकार में Pepsi Coca Cola का जो soft drink है जिसको वो कहते हैं soft drink उसको जाच करने के लिए प्रयोक शालाओं में भेजा भारत की सबसे बड़ी प्रयोक शाला है मैसूर में उसका नाम है CFT आ रही उस प्रयोक शाला में Pepsi Coca Cola की जाच की गई जहर मिलाया हुए एक जहर है उसका नाम है DDT DDT आप समझते हैं मच्छर मारने के काम आता है mosquito repellent दूसरा जहर उसमें मिलाया हुआ है उसका नाम है Benzene Hexacloride Benzene Hexacloride माने Gemaxine Powder अर्थात कछुआ चाप मच्छर अगरवत्ती इसी से बनती है Benzene Hexacloride से वो Pepsi Coke में मिलाते है फिर तीसरी केमिकल उसमें डालते हैं उसका नाम है Melathiam फिर एक केमिकल डालते हैं Endosunphine फिर एक केमिकल डालते हैं उसमें Cloropirifos ऐसे 14 खतरना केमिकल मिलाकर Pepsi Coke बनता है जब ये कंपनी का Pepsi Coke का को लाका केमिकल अनलिसिस मैसूर CFTRI लेबरेट्री ने किया और ये रिपोर्ट आया तो ये भारत के काफी अख़वारों में छपा टीवी चैनलों पर भी ये आया काफी इस पर चर्चा भी हुई उसी समय मेरे घर में एक समस्या हुई थी में उसकी कहानी सुनाता हूँ मेरे माता पिता दोनों किसान हैं और खेती करते हैं उत्तर भारत में अलीगर जिले में हमारा गाओ है हमारे घर में कपास की खेती बहुत होती है तो उसी समय जब ये कहानी चल रही थी Pepsi Coca Cola की हमारे घर की कपास की खेती पर बहुंकर कीड़े आ गए पेस्ट आ गए इंसेक्ट आ गए तो मेरे पिताजी बहुत परिशान थे हैं उन्होंने मुझे एक दिन फोन पर पूछा कि क्या करना है कपास की खेती बरबाद हो रही है इतने सारे कीड़े आ गए हैं जन्तू आ गए हैं इसको मारना है और हमने सब प्रयास करके देख लिया DDT स्प्रे किया नहीं मर रहे हैं मेलाथियान स्प्रे किया नहीं मरे बेंजीन अक्सा क्लूराइड स्प्रे करने से नहीं मरे अब क्या करना तो मैंने मेरे पिताजी से कहा कि आपने पेपसी को कि स्प्रे किया कहते हैं क्यों मैंने कहा ये 14 केमिकल उसमें एक साथ मिले हुए हैं आप इस्प्रे करो तो सब कीड़ों मरें तो पहले उनको लगा कि मैं मजाग कर रहा हूँ फिर बात में मैंने कहा नहीं को हमारे गाओं में बुलाया और ये पूरा उसको दिखाया उसने उसकी फिल्म शूटिंग किया फिर टीवी चैनल पर ये दिखाया और ये देखकर भारत के हजारों किसानों ने खेप में पेपसी को कि स्प्रे किया और सब के कीड़े मरें आप सोचो इतना खतरनाक है पेपसी को का कोला कि खेप में स्प्रे कर दो तो कीड़े मर जाएं आप उसे गटागट पी रहे हो तो क्या होने वाला है हमारे वैग्यानिक कहते हैं कि पेपसी को का को कोला की रोज एक बोतल कोई व्यक्ती साथ साल लगातार पीता रहे तो उसको अंतरियों का कैंसर हो जाएगा और इसी अंतरियों के कैंसर को डाइवर्टी कुलाइटिस कहते हैं यही अमिता पच्चन को हुआ है कि जिसमें उसके पेट की आँठ को काटके निकालना पड़े हमारे वैग्यानिक कहते हैं किसी छोटे बच्चे को रोज एक बोतल पेपसी पिलाओ तीन साल में पेरलिसिस हो जाएगा पूलियों हो जाएगा हमारे वैग्यानिक कहते हैं कोई गर्वदी मा को अगर दो बोतल भी कोका कोला पिला दिया तो गर्व में पलने वाले शुशू को विकलांगता आ जाएगी परलिसिस गर्व में पलने वाले शुशू को हो सकता है वैग्यानिक कहते हैं कि एक इंजेक्शन भरके कोका कोला या पेपसी कोला किसी को लगा दो तो उसको हर्ट अटेक आ सकता है वैग्यानिक कहते हैं कि आँख में दो दो भून पैपसी कोकोकूला डाल दो तो जीवन भर के लिए आँखों की रोश्णी चली जाएगी वैग्यानिकों का कहना है कि आपका कोई दाँट अगर तूटा हुआ पैपसी की बोतल में डाल दो तो दाँट गल जाएगा दांत इतनी मजबूत चीज है कि कभी गलती नहीं है कोई व्यत्ती की मृत्ती हो जाती है उसका हम अंतिम संसकार करते हैं तो पूरा शरीर जल जाता है दांत नहीं किसी के जलते अगर मुसलिम पद्वती से किसी व्यत्ती का अंतिम संसकार करें दस साल के बाद खड़ा खोट के निकाले तो दान्ट निकलाते हैं बाकि कुछ नहीं निकलते हूं वो दान्ट इतने मजबूत हैं लेकिन फैपसी कोक की बोतल में डाल दो तो गल जाते हैं इतना खतरनाग है ये पेपसी को और उसे भारत के पड़े लिके इडियेट पी रहे हैं और पैसा अमेरिका को दे रहे हैं अमेरिका वो पैसा पाकिस्तान को दे रहा है पाकिस्तान वो पैसा आतंकवादियों को दे रहा है आतंकवादी उस पैसे से बंब बना रहे हैं और भारत देश में मार रहे हैं और पेपसी पीने वाले पेपसी पी रहे हैं और भारत मता कीज़े भी बोल रहे हैं काम भारत मता की पराजेका कर रहे हैं बोल रहे हैं भारत मता कीज़े ऐसा दुश्चक्र हमारी देश में चल रहा है जब ये दुश्चक्र बहुत जादा तकलिफ दे गया तो हमने केस किया केस में हम जीत गए कमपनी हार गई फिर हमने भारत सरकार को कहा कि इस कमपनी का लाइसेंस रद्द करो तो सरकार ने कहा कि हम लाइजन्स रद नहीं कर सकते क्यों तो वो बोल गरें कि हमने अमरीका के साथ एक समझोता किया है उस समझोते में भारत की सरकार में अमेरिका से कर्ज लिया है कर्ज लेने के लिए पैप्सी औओ CLा-को बारत में license दिया जब तक ये कर्ज हम वापस नहीं करेंगे तब तक license रद नहीं होगा फिर हम लोग राश्वपती को मिलें और राश्वपती को कहा कि आपको प्रदानमंतरी जहाँ ठोक दे वही लग जाती आपको मालूम है राश्रोपती कितना असहाय होता है अभी बिहार की असेंबली को भंग करने का आदेश दिया गया प्रदान मंतरी ने राश्रोपती को रात बारे बजे मास्कों में सोते हुए उठाया और उस आदेश पर हस्ताक्षर करा लिए राश्रोपती की ताकत नहीं थी मना करने की जबकि वो जानते थे ये गलत है और अभी सुप्रीम कोट ने उसको गलत सिद्ध किया राश्रोपती के पास कहने के लिए कोई मू नहीं है कि मैंने कैसे उस पर हस्ताक्षर किया भारत का राश्रोपती तो एकदम दिकलांग होता है असहाय होता है वो सिर्फ शोपीस होता है हमारे भारत के राश्रोपती के कई भाशन मैंने सुने उनको मैं इमेल पर पत्र भी लिखता हूँ वो जवाब भी देते हैं हर बार वो ये कहते हैं कि सन 2020 में भारत को महान बनाना है और द्योगित देश बनाना है श्रीवंत देश बनाना है तो मैंने उनसे कहा कि आपको ये कहते कहते तीन-चार साल हो गया आपने किया क्या इसके लिए अगर आप इस दिशामे कि भारत को महांदेश बनाना है श्रीमन्त बनाना है पिछले तीन साल में कोई एक काम किया हो तो बताइए सिर्फ बोलते रहने से तो भारत महान नहीं हो जाएगा सिर्फ बोलते रहने से तो भारत श्रिमंत देश नहीं हो जाएगा जिन नेताओं के नीचे आप रहके काम करते हैं या जिन नेताओं के ऊपर आप रहके काम करते हैं वो तो इतने महाब रश्ट हैं कि भारत को खट्डे में ले जाके गिराना है इस पे लगे हुए है और आप रोज भाषण देते हैं कि भारत को महान बनाना है 2020 में और दोगिक देश बनाना है तो ये कैसे होने वाला है कहते रहने से तो नहीं होने वाला कुछ करना पड़ेगा लेकिन राश्रुपती की मुश्किल है कि वो कुछ नहीं कर सकता इस देश को तब ही एक दिन मैंना उनको इमेल किया कि आप तो कुछ कर नहीं सकते तो मैं क्या करूँ एक साधरन आजमी की हैसियत से तो उन्होंने एक बहुत सुन्दर उत्तर लिखा मुझे उन्होंने कहा यू शुद वॉक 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 और टॉक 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 तो दे इच एवरी कॉर्लर अफ इस कंट्री माने तुम भारत के गाउं गाउं में जाओ और लोगों को ये पूरी कहानी सुनाओ लोग अगर इसको सुन लेंगे तो फिर कुछ करने लगेंगे करने लगेंगे तो भारत महान हो जाएगा मेरे कहने से नहीं होगा और जब मैं समझ गया कि उनकी निकलांगतार और सहायता इतनी है कि वो कुछ नहीं कर सकते तब मैंने सोचा चलो मैं इतना तो करूं कि गाओं गाओं में जाओं लोगों को भारत की कथा सुनाओं और लोग ये कथा सुनकर कम से कम कुछ करें अपने जीवन में तो इतना तो करें कि पैपसी को पीना बंद कर दे विदेशी कमपनियों की वस्तोय खरीदना बंद कर दे और अगर इतना भी लोगों ने किया तो इससे देश को हर साल एक लाख करोर रुपए बच जाएगा और बीस साल में ये देश फिर सोने की चुड़िया हो जाए तो मैं आपके नगर में यही कहने आया हूँ कि आप इस देश को बचाने के लिए कुछ करिए रही हैं उन कोई भी कंपणी का सामाना अफ़त करी लिए क्योंकि विदेशी कंपणी यहां आ रही है अपना माल बेचने के लिए हम भारत बाजी उस माल को खरीदेंगे नहीं तो भाग जाने वाले हैं गांदी जी नहीं समझाया था कि East India Company को भगाना है तो उसका सामन करीता बन करो लोगमानी तिलक ने यह कहा कि अगर अंग्रेजों को भगाना है तो अंग्रेजी कपड़े पहनना बन करो तो भारत के लोगों ने किया और अंग्रेजों को भारत से जाना पड़ो तो अगर अंग्रेजी माल का वहिशकार करके हमने आजादी पाई है तो विदेशी माल का फिर वहिशकार करो तो आजादी बच पाएगी मैं यही आप से कह रहा सरकार ने तो उधारी करण वहिशकरण के नाम पर लूट की खुली छूट दे दी है विदेशी कमपनियों को आप भारती अनागरी के एक संकल्प करो कि हम कोई विदेशी माल खरी देंगे नहीं तो यह लूट बंद हो जाएगी और भारतेश फिरसे स्वतंत्र हो जाएगा और समर्द दुशाली भी हो जाएगा तो आप बोलेंगे कहां से शुरू करें यहीं से शुरू करो पेप्सी को का कोला पीना बंद करो और आप बंद करो तो आपके परिवार वालों को कहो वो भी ना पियें आपके परोसियों को कहो वो भी ना पियें धीरे धीरे पूरे बोलागीर में पेपसी कोग बिकना बंद हो जाए फिर एक जिले में हुआ तो दो जिले में हो जाए दो जिले से दस जिले में हो जाए और धीरे-धीरे सम्पोर्ण उड़ी सा में हो जाए फिर पूरे भारत में हो जाए तो हर साल इस देश का हजारों करूर रुपे पज़ जाए फिर आप बोलोगे अच्छा ठीक है हम पेपसी कोग ना पिएं तो क्या पिएं आप नारियल का पानी पियो, संतुरे का रस पियो, मुसम्वी का रस पियो, गन्मे का रस पियो, दही की लसी पियो, गाय का दूख पियो, कुछ नहीं मिलता तो शुद्ध पानी पियो मैंने एक दिन हिसाब लगाया जितने रुपए का हम पेप्सी कोग पीते हैं उतने ही रुपए का गंडे का रस्पी हैं संत्रे का रस्पी हैं तो भारत के दस साल में सभी किसान करोर पती हो जाए दस साल अगर भारतवासी विदेशी पेप्सी कोग बंद कर दे पीना और स्वदेशी गंडे का रस्पीने लगे तो जितने रुपए का पेप्सी कोग बिटता है साल में इतने ही रुपए का गंडे का रस्पी के साल में तो दस साल में हर किसान करोर पती हो जाए मुने हम भारत में क्रांती कर सकते है जो इतनी गरीभी की आज किसान है इनको अमीर बना सकते है, श्रीमंत बना सकते है पेप्सी गोग पीना बन करें नो हम सबलिंका सिक्रा पीना बन करें दूसरे दैन को भी ना बीए और आप अगर यहाँ से शुरू करें अपने जीवन को तो आगे धीरे धीरे चलता चला जाएगा आज आपने PepsiCo पीना बन किया कल आप सोचें कि हम विदेशी टूथपेस्ट भी ना खरीड़े Callgate, Close-Up, PepsiCoDance, Ibaka, Forens और क्यों ना खरीद है क्योंकि उनकी quality अच्छी नहीं है Callgate, Close-Up में बहुत विध्यापन है क्योंकि quality नहीं है Quality क्यों नहीं है क्योंकि Callgate, Close-Up बनता है मरे हुए जानवरों के हट्डियों के चूरे से Bone Powder से एक बार हमने Callgate, Close-Up Company के अधिकारियों को एक पत्र वेजा और कहा कि आप विध्यापन में बोलते हो कि Callgate में कैल्शियम है, Phosphorus है Toothpaste में कैल्शियम Phosphorus कहां से आता है तो वो कहते हैं कि जो बस्तू से हम Toothpaste बनाते हैं उसमें कैल्शियम Phosphorus है अब वो बस्तू क्या है तो मुनका मरे हुए जानवरों की हट्डियों हट्डियों में बहुत कैल्शियम Phosphorus हो पुझा काई से लाते हड़िया तो कहते हैं भारत में 3600 कतल खाने चलते हैं, हर साल 4500 करोर पशु कटते हैं, उनका मास बाजार में भिख जाता है, हड़ियां कोई खरीगता नहीं तो हम ले लेते हैं, उनी हड़ियों को धूप में सुखाते हैं, पाउडर बना के मशीन में ड करते हैं यो उपवास करते हैं लेकिन शेंपू रगड़ लिया करो दातों में क्योंकि बहुत फेस बनता पहुंच जाते हैं इतने मूर्ख लोग हैं इस देश में जिनको समस्ता नहीं है कि जाग बनता है तो वह क्वालिटी नहीं है खत्रा क्योंकि जाग बनाने के लिए कॉल्गेट क्लोजप में एक केमिकल डाला जाता सोडियम लॉरेल सलफेट और वो कैंसर करता है दुनिया के सारे देशों में अमेरिका और यूरोप के देशों में डॉक्तर लोग कहते हैं मरीजों से कि टूथ पेस्ट वो खरीदो जिसमें बनता है उस टूथ पेस्ट के डबे पे इस्टेचूटरी वारणिंग लिखी रहती है चेतावनी वैदानिक चेतावनी टूथ पेस्ट और इंजूरियस टूहल्ग ऐसी चेतावनी लिखे रहते हैं हम मालुम ही नहीं नहीं है भारतवासियों को कि कितना खत्रा है टूथ प तो कैंसर की शक्ता है कैंसर होगा आपको मु42 का यहसं सकता है जीभ का कैंसर हो सकता है पूंत कैसे साफ करें डात साफ करना है तो Schatz लीडा नहीं फार दात Liquल है क्रैल जो लाबिधार खुर उसको ऊष्यज़ते ख़रीद से भी ज़रूरत नहीं थोड़ी लेलो थोड़ा नमक लेलो दोनों को मिलाओ उसमें थोड़ा नीवordiran के दात पेगे वह क्यानू नहींacam कोई गाउं ऐसा नहीं जहां दंतमंजन ना मिले तो दंतमंजन करो वो अच्छा है, दाथ भी बचेंगे, पैसे भी बचेंगे, और देश का धर्म भी बचेगा, ऐसे एक तीसरा निवेदन है कि जितनी वेदेशी शेविंग क्रीम है, पामोले, वोल्ली स्पाइस, एरेस्मिक शल्टन डिटॉल, इनका भी प्रयोग मत करो, तो आप बोलोगे शेविंग क्रीम का प्रयोग न करें, तो शेव कैसे बना, शेव बनाने का एक नया तरीका बतातो, थोड़ा गरम पानी ले लो, गरम पानी से चेहरे की मालिश करो, फिर थोड़ा दूद ले लो, दूद को चेहरे में रगड़ो, दो-तीम मिनिट के बाद रेजर चलाओ, बहुत क्लीन शेव होती है, मैं छे साल से करो, और इसके चार लाव है, सबसे बड़ा लाव है कि दूद लगाओगे तो चेहरे की तुचा एक दम नरब हो जाती है, सौफ्ट, तो रेजर बहुत आसानी से चल दूसरा लाब ये है कि दूद लगाओ चेहरे पर तो सारी गंदगी बाहर निकल जाती है, दूद जो है न बेस्ट क् 59 एजएंट है, तो चेहरे में रोज दूद लगाओगे, गंदगी निकल जाएग गी, गंदगी निकलेगी तो चेहरा एक दम स्वक्षवर साफ हो जाए करेंगे फोगट में स्मार्ट बनने का फॉर्मूला बता रहो दूद से दाड़ी बनाओ मिल्क शेडिंग करूं पिर आप बोलोगे जी दूद नहीं है तो तो दही से बना लो दही से भी दाड़ी बनती है थोड़ा दही लगाओ रगल लगो और रेजर चलाओ बहुत तो मुनाफस अब किसानों के पास जाएगा और किसान अमीर हो जाएंगे इस देश ऐसे इसनान करने के लिए विदेशी साबुन मत खरीदो लफ्स लक्स लाइफ बॉइल रेक्सोना पी एर्स ये सब विदेशी है साबुन ही खरीदना है तो स्वदेशी खरीदो निर्मा न शंकर भगवान को इस नार्श कराते हैं किस से साबूं से शंकर जी की जौंसन एंजौंसण्शन से ना लेखाएगा और यह Emily सारे लोग भगवांजीbu मेलाते हैं दूछा 3 साबूं से कितने मूर्ग हैं भगवान जी को दूद से रहला तो कुछ साबूं लगाते हैं अभी थोड़े दिन पहले करनाटक में हासन जले में बहुत बड़ा जैन थी रितिस्थान है श्रमा वेड़ गोला वहाँ पर महामस्तिका विखेश विशेप हुआ और दूद से और भारत में एक कहावत है दूदो नहाओ पूतो फलो कभी भी यह नहीं कहता कोई साबूं नहाओ और पूतो फलो दूद से नहाओ तो पूतो फलो तो दूद से नहाना शुरू करो आप कहोगा जी दूद बहुत महंगा है बहुत सस्ता है बीस रुपे लिटर में दूद आता और तुचा को कभी कोई रोग नहीं आता है तो दूद का इसनान देश की अर्थवेवस्था को बदलता है आपके शरीर को भी सुरपशित रखता है और आपको मैं जानकरी देता हूं फाइव स्टार जितने भी ब्यूटी पॉरलर्स हैं दुनिया में सभी जगे मिल्क से ही क् डूद्स कई होती है इसके अलावा कोई चीज नहीं है पूरी दुनिया थो आपी दूद से नहाज़े धूद्स से नहीं नहा सकते तो दूद्स में चने का आठा मिलां कर दाये मैंने बेसंद मिलाएं उसको रगर कर आएं मुल्ता निव इंट्टी आती उसको दूग में बिलाईए, उसका पेस्ट बना कर लाईए ऐसे बहुत सारे उपाये हैं हमारे गर में, सावुन की ज़रुरत नहीं जित्ता बन पड़े विदेशी वस्तों से दूर रही है विदेशी कॉस्मेटिक्स कभी मत खरी दिये और मैंने आपसे बता है कोई क्रीम ऐसी नहीं है जो काले को गोरा बना है यह सब मुर्क बनाते हैं हम ने फेरेल लबली क्रीम के खिलाफ मदरास हाई कोट में एक मुकदमा किया है मेरा एक दोस्त था जो मेरे साथ पढ़ाई करता था इंजिनरीन में तो एक्तम चिककट काला है मदरासी है तमिल है और इतना काला है जैसे उल्टा तवा तवा होता ने जिसमें रोटी बनाए उसको उल्टा कर दो इतना काला है और 20 साल से फेरेल लबली लगाता है अभी तक गोरा हुआ ने तो उसकी तरफ से हमने मुकदमा लगाया है कोर्ट में अब मजा क्या आया कि जिस जज की अदालत में केस आया वो जज कहता यार मेरे घर में भी यही समस्या तो उसमें ओर्डर दे दिया अब उसके ओर्डर से हुआ ये है कि लगा लगाए कुछमत लगाओ मरने के बाद व्यत्ती की सुंदरता याद नहीं की जाती तो चाकरन भी याद में किया जाता उसके कर्म याद किया जाता गुण याद किया जाता तो गुण कर्म को अच्छा बनाओ सुभाव अच्छे बनाओ तो आप बहुत इसमार ये प्रीम पाउडर लिकिस्टिक से कुछ होने वाला नहीं है और मेरा आपसे बहुत विनम्र निवेदन है कि जबी भी बीमार पड़ो तो विदेशी दवाएं कभी मत खाऊ एनासिन, नोवालजिन, स्क्रप्टबाइसिन, जितनी भी अंग्रेजी दवाएं हैं ये बिल्कुल मत खाऊ, गल्ती से भी मत खाऊ, कि आप बोलोगे तो क्या करें, बीमार पड़ गए तो मर जाएं क्या, दवा नहीं खाएं तो, मैं आपको बता रहा हूं कि आप दवा खाऊगे तो जरूर मर जाओगे, ये मैं आपको लिटकर दे सकता हूं, स्टाम पेटर, कि आपने अगर अग्रेजी दवाएं खाई तो जरूर मरते वाले हैं, क्योंकि अंग्रेजी दवाओं में कोई ऐसी दवा नहीं है, जिसका कोई साइड इफेक्ट ना हो, हर दवा के साइड इफेक्ट है, कोई दवा किड्नी खराब क और अग्रेजी दवाओं को दुनिया मरों में खैलाने वाले जो बड़े-बड़े डॉक्तर हैं, वो भी अब उससे परेशान हैं और कहते हैं, कि ये बहुत कदरना है, इसलिए अग्रेजी दवाओं तो बिल्क्न सक्क खाईएं, फिर आप बोलेगे कि क्या करें, बीमार प करी दिए, आपके घर में बहुत सारी दवाओं हैं उनका उप्योग करें, आपके घर में जो रसोई चलती है, किचिन, उसमें सब दवाओं ही दवाओं है, आप जिनको मसाला कहते हैं, मसाला कुछ भी नहीं है, सभी मेडिसिन, आपको पता नहीं हैं कि उनका उप्योग क्य है हमारे किचिन में हमारे रसोई में एक भी ऐसी आउशदी नहीं है जो काम ना करे शुरीर को मैंने एक दिन सूची बनाई तो पता चला रसोई घर में 148 आउशदियां हैं जो जीवन परियंत आपके काम आती है पता कर लीजिए के वो किस काम आती हैं जैसे एक बहुत अच्छी आउशदी है उसका नाव हल्दी टर्मेरिक हल्दी के दो स्वरूप है हमारे एक तो सूखी हुई हल्दी पाॉडर फर्म में हम इस्तेमाल करते हैं और एक ताजा हल्दी आती है उसका रस निकाले के हम इस्तेमाल कर सकते हैं ताजा हल्दी का रस किसी भी कैंसर की सबसे अच्छी दवा मानी जाती है ताजा हल्दी का रस anti-cancerous माना जाता है और अमेरिका ने हल्दी पर जो patent के लिया है वो इसी बात के लिए लिया है कि हल्दी से cancer का treatment होता है आप पूछेंगे क्या है उसमें ताजा हल्दी जो होती है फ्रेश जो टर्मेरिक है उसका जब रस निकालें तो उसमें कर्क्यूमिन नाम का एक केमिकल है यही केमिकल है जो कैंसर को ठीक करने की ताकत रखता है इसलिए हल्दी का भरपूर इस्तेमाल करें और आप चाहेंगे तो जीवन परियंत कैंसर से बचे रहेंगे अगर ताजा हल्दी का रस एक चम्मच रोज सुबह पीते रहें तो और पाउडर वाली हल्दी जो है सूखी होई हल्दी वो सर्दी खासी जुकाम बुखार इसकी सबसे अच्छी दवाए कभी भी सर्दी खासी होई है हल्दी पाउडर लीजे पानी में डालिये उबालिये और पानी को चाय की दर ऐसे पीजे सर्दी खासी जुकाम बुकार सब ठीक होगा हल्दी में थोड़ा शहद मिलाके ले लीजे तो टंसलाइटिस की तकलिफ हमेशा के लिए खतम होगे खासी कितनी भी खराब से खराब हो हल्दी का रस गरम करके और थोड़ा शहद मिलाके ले लीजे खासी हमेशा के लिए ठीक हो जाए है हल्दी बहुत अच्छी मेडिसिन है अक्यली एक हल्दी तेरे बीमारियों को ठीक करती है तो रसोई में ध्यान रखिए बहुत अच्छी आउशदी है यह कभी बीमार पढ़े तो इसका उपयोग करें ऐसी बहुत अच्छी दूसरी आउ ठीक होता है ऑस्तेयो आर्टराइटिस ऑस्तेयो माईलाइटिस औस्तेयु bossyמים दरूसिस ऐसरी जरी स्रोब ठीक हो जाते है खाली मैथ própria दाने के पानी से आप में से किसी को भी डाको और संदी बात है और जॉइंट पेल होता अर्थूराइट्स है वो भी दस बारे दिन में ठीक हो जाए कॉंस्टिपेशन है पेट में कबजियत रहती है आट-दस दिन पानी पीजे ठीक हो जाए खाली मैती दाना 23 भीमारी ठीक करता है ऐसे हमारे रसोई में एक आउशदी है दालचीनी एक दालचीनी और 40 रोग ठीक कर देता है मुटा प दालचीनी और 40 रोग में काम आती है ऐसे हमारे घर में जितनी भी सबजियां है सभी सबजियां एंटी बायोटिक है एंटी पाइरेटिक है सभी सबजियां लौकी की सबजी है जिसको दूधी बोलते है अगर इसका रस रोज सबेरे एक गिलास पी है तो कॉलस्टरल डिपो खतम कर दिया लौकी के रस से और चैलेंज के साथ चुनावती के साथ हमारे घर में बहुत मेडिसिन है आपको बाजार से कोई मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं और मैं तो आपको बहुत अच्छी बात बता के जाता हूं जो आप याद रखें तो जीवन भर काम आएगी आप बीमारी मत पढ़िये स्वस्थ रहिए जीवन भर स्वस्थ रहना बहुत आसान बीमार पढ़ें दवा खाएं दवा खाके स्वस्थ हों वो कोई अच्छी बात नहीं है आप बीमारी ना पढ़ें स्वस्थ रहने के 3-4 सूत्र हैं जो बहुत ही सरल है भारत में आयू में चि ते लोग तरह ऐत tareemल बीमार पर पीर मारे पास हम ठीकर अनुजर केया सुट्र किसी में व्यक्ति को निरोगी होने के उस 2000 में से 4 सूत्र मैंने निकाले हैं और उनका मेरे जीवन में 18 साल से उप्योग करता हूँ आज तक बीमार नहीं पड़ा आप भी उप्योग करें तो आप भी स्वस्त रहें उन 4 सूत्र क्या है? बहुत सरल है कोई भी व्यक्ति जीवन परियंत बिना दवा खाए जीवन चला सकता है इसका उधारन मैं आपको मेरे जीवन से देता हूँ पिछले 15 साल से मैं हर साल एक लाग किलोगीटर का प्रवास करता हूँ कभी उडिसा, कभी आंध पुरदेश, कभी तमिल नाडू, कभी केरल, कभी उत्तर पुरदेश, कभी कहीं अलग अलग जगा का खाना काता हूँ, अलग अलग जगा का पानी पीता हूँ कोई तकलीफ मैं हुझा ना डाइबिटीस की तकलीफ है, ना ब्लड प्रशर की, ना हाइपर टेंशन, ना लोग, कोई तकलीफ में, 15 साल तो हो गया, मैंने कोई दवा नहीं खाई आज ता, किसी डॉक्टर के पास नहीं गए, ये अगर मेरा हो सकता है, तो आपका भी हो सकता है, और अगर आप चाहें तो इसको दूसरे तरीके से देखें, बावा राम देव हैं, 10-12 साल से योग के शिवर करते हैं, आज तक उन्होंने कोई मेडिसन नहीं खाई, कोई डॉक्टर के पास नहीं गए, कैसे हो सकता है ये, ये बहुत आसान है, आप अगर अपने जीवन की कुछ गलत आदतों को जिन्दगी में कभी वीमार नहीं पड़े गया, वो गलत आदतें क्या हैं, अगर हम उनको छोड़ें, स्वस्त रहें तो, स्वस्त रहने के लिए 4-5 काम छोटे-छोटे करें, सबसे पहला काम है जो आयरुवेद का अश्टांग हिर्दे कहता है, शास्त्रों में कहा है, मैं पानी ना पियें, यह एक सूत्र है, आपको स्वस्त रहने के लिए बहुत आवश्यक है, अगर खाना खाया है, तो एक घंटे के बाद पानी पियें, कभी भी तुरंत पानी ना पियें, क्यों? जब आप खाना खाते हैं, तो पेट में, जिस स्थान में खाना एकत्रित होता हैं, उसको जठर कहते हैं, वहाँ पर अगनी प्रदीव तो तो उसको जठरागनी कहते हैं, जठरागनी से ही भोजन का पाचन होता है, अब जैसे ही आपने खाना खाया, जठरागनी प्रदीव तो आपने उपर से गड़ववववववववववववववववववववव खाना नहीं बचेगा तो सड़ेगा और सड़ा हुआ खाना सव से ज्यादा रोग करगा है तो जितना आपका शरीर गरम होता है 37 डिग्री सेंटीघ्रेट शरीर की गरमी है उतना ही गरम पानी पिए है तीसरा सुट्र है पानी कभी भी पिये तो सिप करके पियें जैसे चाय पीते हैं गरम दूद तो इसलाइबा प्रते पानी पीवार और भुट्र प्रते इसलाइबा है व सबेरी सबेरे से कर उठें तो सबसे पहले पानी पिये, मुह साफ करने से पहले भी पानी पिये, कम से कम तीन गिलास, और उसके बाद टॉइलेट में जाए, तो ये चार नियम है, सबसे पहला नियम भोजन के बाद पानी न पिये, एक घंटे के बाद पिये, दूसरा नियम पानी हमेशा हलका गरम करके पिये, तीसरा न रोग आएगा ही नहीं आप निरोगी रहेंगे दवाओं की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दौक्टरों के पास दाना नहीं है यह चार सुत्र का पालन मैं कर रहा हूं और मैं 15 साल से निरोगी हूं यही चार सुत्र का पालन स्वामी राम देव भी करते हैं इसलिए उनको कोई लोग नहीं है और वो चैलेंज से कहते हैं कि कोई दौक्टर आके मुझे एग्जामिन करें और पता के दिखाए कि मुझे फिर आप क्यों नहीं हो सकते आप अपनी आदतें बदल दीजिए आप निरोगी हो जाएंगे दवा खाने के चाहतर में ही पसने की जरूरत नहीं प आपके हर गाओं में बहुत अच्छी दवा उपलब्द है टेक्स फ्री कॉस्ट फ्री जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं जिसकी कोई एकस्पाइरी डेट दिने वह दवा है गाय का मूत्र गोमूत्र आपको शाहिद मालूम है या नहीं अमेरिका की सरकार ने गोमूत्र क को भी प्रेटेंड कराया है क्योंकि गाय के मूत्र से सो से ज़्यादा बीमारियों का इलाज होता है और भुटा मूत्र भारक के गाओं मेंुपलब्द हैं आक को कभी कोई बीमारी आ गई जैसे डाइयबटीज हो गए अर्धर डोगया ब्रॉंखाइटिस हो गया इस्सां क बेर इन सब बीमारियों में 25 मिलीग्राम गाय का मूत्र सबेरे सबेरे खाली पेट पीए बस इतना ही करब तीन महिने में यह सब बीमारी जड़ से खत्र हो जाएगा सावधानी इसमें इतनी ही रखनी है कि जिस गाय का मूत्र पीना है वो गाय स्वदेशी होनी चाहिए देशी गाय विदेशी गाय का मूत्र नहीं पीलेगा नहीं तो उल्टा परणा माएगा विदेशी गाय मने जर्सी, होलेस्टियन, फ्रीजियन यो जो विदेशी गाय है इसका मूत्र नहीं पीना जबी भी पीना देशी गाय का उडीसा की जो देशी नसल की गाय है चतिस गड़ की देशी नसल की गाय है हर्याना की, पंजाब की राजस्थान की बहुत सारी देशी नसल की गाएं है, उनका मूत्र लेना अब ही देशी विडेशी गाए की पहचान कैसे होती है, गाए के शरीर मेश कंधा होता है, पीठे पीठ पर, तो जिस गाए को हो कंधा भोई उंचा वह देशी गाय है और जिसको कंधा नहीं है वो भी देशी गाय है तो पहचानगोतां सहं फिर वो किते हैं घाय का मुत्र लेकर कैसे इकठा कैसे करें देशी गाय जिभी मुत्र देती है न तो आब डप्पा भर लिया बोतल में रख लो और गाय का मुत्र नहीं भी खराब नहीं होता एक दिन, दो दिन, तस दिन, बीस दिन, पचीस दिन, महिना, दो महिना, साल, दस साल, 20 साल, पचास साल उसकी कोई एक्सपाइरी डेक निया है तो tax-free, cost-free, expirinate कुछ भी नहीं, और साइबिवर्च कुछ भी नहीं, तो गाय का मुत रुपी हो आप, कोई भी बीमारी हो, डाइबिटीज है, अर्थराइटीस है, ब्रॉंकाइल्टीस है, ब्रॉंकियल निमोनिया है, अस्थमा है, ट्यूबर कुलोसिस है, कोई भी बीमारी का नाम लो, आप गोवूत रुपी हो, और बीमारी शरीर के बाहर के हिस्से में है, तो इस्तेमाल करो बाहर से, जैसे आख में कोई बीमारी है, मोतिया बिंद आ गया, ऑपरेशन नहीं करना चाहते, गाय का मुत रुपी हो गया है, ग्लुकोमा हो गया, आख से दिखाई नह में बहुत अच्छा दिखने लगे, रेटिनल रिटेच्मेंट हो गया है, गाय का मुत्र डालो, रेटिनल ठीक हो जाता है, आप की कोई बीमारी है, गोवूतर उसमें डालो, कान की कोई बीमारी है, गोवूतर अंदर डालो, शरीर पर घाव हो गया है, भर नहीं रहा है, त कि असलीतों मूद्र है उसका इसलिए को यूद्क है अनलरी आप तो दूद्र 12 오른 पमूढ़ किया है कौत नकरते हैं बहुत सारे शिक्ति जब गाये के पहले तो साल में लाख रुपए की दवा बनती है और बाजार में आप उसे आसानी से बेच सकते हैं एक गाय जो बिल्कुल दूद न दे वो साल में लाख रुपए की इंकम देती है इसलिए गाय को पालते हो तो मूत्र के लिए पालो दूद मिले तो बोनस हाँ असलिए मूत्र है और मूत्र का उप्योग भरपूर तरीके से दवाँ जो लिए आप करो आख की दवा, कान की दवा, शरीर के बाहर के हिस्से में खाज हो गई, खुजली हो गई, एक्जीमा हो गया, सुराइसिस हो गया गई मूत्र से मालश कर तो सब ठीक हो जाता है और अगर आप खेती करते हैं और किसान हैं तो गाय का मूत्र और गाय का गोबर मिला कर गोड के साथ अगर खेत में डालना शुरू करो तो यूरिया डियोपी की भी जरूरत नहीं पढ़ते बिना यूरिया, बिना डियोपी भरपूर फसल ले सकते हैं गाय का गोबर, गाय का मूत्र, गोड और उवब की डाल का आटा ये चारो चीजों को मिलाओ और खेत में डालो एक एकर खेत है तो दस किलो गोबर दस लीटर मूत्र, एक किलो गोड़ और एक किलो आटा ये चारो चीजों को मिलाओ, बीस दिन रखो फिर सौ लीटर पानी मिलाकर खेत में स्पे कर दो बिना यूरिया डाले आपको भरपूर फसल मिलेगी और अदबुत खेती होती है, यूरिया डियेपी के हजारों करोर रुपए के खर्चे इससे कम हो सकते तो गाय का गोबर बहुत कीमती है, मूत्र बहुत कीमती है दूद तो कीमती है ही, गोबर और मूत्र भी कीमती है इसलिए गाय पालो तो गोबर मुत्र मिलेगा दूध भी मिलेगा और पुन्य मिलेगा क्योंकि गाय के बारे में कहा जाता है उसमें 30 करोड देवता रहते हैं तो इसकी सेवा किया तुम्हाने सभी देवताओं की सेवा हुआ तो ये लोग सुद्रेगा पर लोग भी सुद्रे गाय को घास चारा खिलाओ तो मुत्र निकालती है मुत्र से दवाएं बनती है रोवर निकालती है उससे खेत की खात बनती है तो डीजल पेट्रोल जलाने वाली मशीरों से अच्छा गाय रख लो और गाय की संक्या अगर बढ़ाई हमने तो इस देश में सच में बहुत समर दोग्दी आएगी क्योंकि मैंने काफी हिसाब निकाला है एक गाय दूद नदे तो लाक रुपई साल की उनकम देती है दूद दे जो कि साल की इंकम देती है 20 साल तक सुदेशी गाये जिंदा रहती है लगब 35 रुपई इंकम देके जाती है और पूरे जिंद़appelle मुशक श्रीमंत हो सकता है ये आप समझ लो और दूसरों को समझा जो तो ये चुट चुटी बाते जो मैंने आप से कहीं इनका आप जीवन में पालन करो और दूसरों को पालन करने के लिए प्रेइद करो तो परिणाम क्या होगा विदेशी कंपणियों की दमाएं नहीं बिकेगे 35, जीवें 34,000 करोर लुपये देश का बचेगा। विदेशी कंपणियों के कास्मेटिक्स नहीं बिखेगे 14,15,000 करोर महां बचेगा॥ विदेशी कंपणियों के साबू नहीं बिखेगा, मनजन नहीं बिखेगा, हजारों करोर रुपे और मैंने पूरा हिसाब लिगाया कि किसान अगर विदेशी खाद खरीदना बंद करदे, विदेशी दवाएं खरीदना हम बंद करदे, विदेशी सामान खरीदना बंद करदे तो साल में एक लाख 72,000 करोर उपर बचेगा देश का और 10 साल में ये देश सोने की चुड़िया बनेगा तो ये अभ्यान हम चलाएं तो देश को समरुद दुशाली बना सकते हैं ये टाकत हमारे पास है सरकार के पास नहीं है इसलिए मैं आपके पास ये कहने आया अगर सरकार में ये ताकत होती तो मैं आपके पास कभी नहीं आता मैं खुझ भी सरकार में चला गाता मेरी कम सकम इतनी कैपसिटी तो है कि मैं सरकार में जा सकता लेकिन मैं जानता हूँ कि सरकारा कुछ नहीं कर सकती इस देश जो कुछ हो सकता है वो आप कर सकते हैं वैं कर सकता है तो आप ये करें और हम करें हम मिलकर करें और ये होगा कैसे अपने जीवन पे एक सूत्र बनाए और वो सूत्र है बी इंडियन बाई इंडियन भारतिये बने और भारतिये वस्तुओं का उप्योग करें भारतिये बने तो इसमें चार बातें आवश्यक हैं कोई भी व्यक्ति को हम जब कहें कि आप भारतिये बनो तो क्या-क्या आधार हैं भारतिये होने के चार आधार होते हैं जिससे हम भारतिये होंगे पहला आधार भारतिये भाशा उपयोग करें दूसरा आधार भारतिय भूशा उप्योग करें बूशा मने वस्त तीसरा आधार भारतिय भोजन करें और चौथा आधार भारतिय भेशच पाउशदियों का उप्योग करें यह चार चीज़ें आप करेंगे तो भारतिय बनेंगे और अंत में भारतिय वस्तों का उप्योग क भारतिये भाषाकारत हैं आपकी होड़िया है तो बीडिया प्रयोग करें किसी और लुट्रो ए संस्कूट भारतिये प्रशुकोर अंग्रे जी के चक्कार में नाफस है अब तोड़े दिन पहले मैंने Secretary General UN, United Nation सायुक्त राश्र के इस महासचिव को एक पत्र बेजा अंग्रेजी में उन्होंने उत्तर नहीं दिया किसी ने मुझे बताया कि वो अंग्रेजी में उत्तर नहीं देते हैं तो उम फ्रेंच में बेजो तो मैंने फ्रेंच में बेजा थोड़ी मैं फ्रेंच जानता हूँ उनका उत्तर आया फिर मैंने उनको प्रश्र पूछा आप अंग्रेजी में कामकाज क्यों नहीं करते सायुक्त राश्र महासवा का सारा कामकाज फ्रेंच में होता है अंग्रेजी में तो ट्रांसलेशन होता है काम फ्रेंच में होता, मैंने पूछा आप फ्रेंच में काम क्यों करते हैं, अंग्रेजी में क्यों नहीं करते हैं, तो उन्हों नहीं उत्तर दिया, यह जो अंग्रेजी है ना, English is the most ridiculous and idiotic language of the world, सबसे जावाब मूर्खता की और पागलपन की भाषा है तो अंग्रेजी, मैंने पूछा वो कैसे, तो उन्होंने कहा कि इसमें जो बोलते हैं, वो लिखते हैं, जो लिखते हैं, वो बोलते हैं, सबसे बड़ी अवेज्यानिकता किसी भाषा की है, वो यह, कि लिखना बोलना दोनों अलग-ळग, जैसे एक अंग्रेजी शब्द है शुनामी, तो बोलते हैं सुनामी, लिखते क्या है? तै, एस, उ, न, अ, म, आई तो बोलना चाहिए टी सुनामी, टी सुनामी, टी सुनामी, टी सुनामी कहते हैं जी टी साइलेंट अ तो क्यों लगा दिया? हटा दो मासला, अगर साइलेंट अंग्रेजी का एक शब्ड है किचेन In spelling क्या है? कि आटी C-H-E-N किट चेन होना चाहिए नहींने टी साइलेंटे तो क्यों घुजा है? आता तो उसको बार है मुर्खता के नहीं? लिखा इवा है शब्द बोलते नहीं जब बोलना नहीं तो लिखते है क्यों हटा तो उसको यह साइलेंट करने का क्या मुर्खता है अब कितनी पागलपन की भाशा है प्यूटी पुट तो ब्यूटी पुट अगर ब्यूटी बट तो प्यूटी पुट कुछ उसका वेंग्याने कागल है और अंग्रेजी इतनी धरित्र भाशा है शब्दों की संख्या नहीं है शब्द बहुत कव एँग्रेजी भाशा में जितने भी रिष्टेदार है न सब अंकल है। काका, मामा, मोसा, फूपा, मामा का मामा, मोसा, मोसा, फूपा का सब अंकल, अंकल, अंकल है। उडिया में हो सकते हैं। काका, मामा एक होते हैं। मोसा, फूपा एक होते हैं। करके दिखा दो जो रहा है। अंग्रेजी में सब अंकली अंकली, पर सब अउटी ही अउटी है, बने अउटी के अलावा कोई रिश्टा ही नहीं है उनके, और कुछ रिश्टे तो इतने खतरनाग है, Father-in-law, Mother-in-law, माने रिश्टा भी by law, कानून से है, भावना से कुछ नहीं है Father-in-law, Mother-in-law, Brother-in-law क्या मूर्ख नूरो की भाशा और अग्रे जी की मूर्ख का आप कल्पड़ा नहीं कर सकते उतनी है शब्द जो है ना अग्रे जी के इतने खतरना के हमें मालूम ही नहीं है उनका मतलब क्या हम तो इस्तेमाल करते रहते कई बार में जो पढ़े लिके इडियेट लोग होते हैं उनकी घरों में जाते हूं तो अग्रे जी में बोलते हो राजी दिक्षिट, she is my missis मैं कहते हो, really, she is your missis तो वो बुझते हैं, आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं, really मैं कहते हूं, missis का मतलब समस्तर missis का मतलब है धरम पत्नी को छोड़कर कोई भी महिला जिसके साथ आप रात बिस्तर में रह सकें, वो missis होती है माने वो वेश्या भी missis होती है, कॉल गर में भी मिसिस होती है, धरम पत्नी मिसिस नहीं होती है धरम पत्नी को छोड़कर सब महिला ही मिसिस होती है तो कोई कहता, she is my missis तो मैं पूछता हूं, really तब वो बॉखलाता है कि क्या बात है, मैं कहता हूं, पहले भाई समझ लो, फिर इस्तेवाल करो नहीं तो करो मत ऐसे मिस्टर है ना मिस्टर मिस्टर का मतलब है पती को छोड़कर कोई भी पुरुष जिसके साथ आप रात विताएं वो मिस्टर होता है, और मिस्टर सबसे खतरनाक है, मिस्टर का मतलब है एक ऐसी लड़की जो कभी शादी और जीवन परियन्त वैश्या व्रती का व्यवसाय करें, वो मिसोर्टी है। हम हर शब्द का अपना ही इतिहास हैं, उसके पीछे गहरा अर्थ है। जब तक जानते नहीं तो उसको इस्तेमाल मत करिये, नहीं तो तकलीफ होने जाने होगी। और कभी-कभी घरों मैं जाता हूं इतना मुझे दुख होता है पिता-जी-कद राम दयाल माता जी का नाम गायत्री दैभी बेटे का नाम टिंकुल अभी राम दयाल गायत्री motherfricht का तिंकु कहां से आगे और टिंकू का मतलब होता है आवारा लड़का जो बाप की न सुने मा की न सुने उसको टिंकू कहते और हम हमारे विचारे अच्छे अच्छे नाम रखिए संस्कृट में हिंदी में उडिया और बच्चों को फालतू की कविता हैं मत सिखाई आंगे जी की सोचो कि बंग्मान में सुन लिया तो क्या होगा बारेशी नहीं होगी तो सूखा पड़ेगा सब भूके मर जाएंगे आप भी मरोगे मैं भी मर जाओ यह फाल तो अंग्रेजी अपने मत जाओ उस इसमें रखा ने तो यह अंग्रेजी भाशा का प्रयोग जादा मत करो उडि उडिया में उसके 12 तेरे शवड हैं जल है वारी और जल और वारी जाओ तेरे और अजय से आई हुए जल के लिए अलग अलग शब्द अंग्रेजीस में सेंग वेश्幡 फोन हैं उडिया में अंगरेजी है gisa jama जो भाषा में शब्दों की संख्या ज्यादा होती है वह अच्छी होती है इसलिए उडिया भाषा आपकी मात्र की है अभी ये टाई लगाना सूट पहनना ये तो सब अंग्रेजों की दूशा और टाई तो इंग्लेट में इसलिए लगाते हैं कि वहां की एट बड़ी समस्या इंग्लेट में क्या है भेंकर ठंडी होती है साल में नो मैंने सूरी का प्रकाश नहीं निकलता ता अपमान बार निकालना रखना निकालना एक टाई बांद लो तो जो भी ज़रूरत पढ़े पोच के लटका दो इसके लिए ये टाही आई है हमारे ये टाई की ज़रूरत आई इसलिए फाल्तु में टाई बाई ना लगाए और भारत में इतनी गर्मी पढ़ती है 48 degree centigrade पात्मा ने वहाँ टाइट टाइट लगा के गर्दन भी ना हिला सकें अंदर पसीना पसीना होता है यह मुर्ख टाइट इसलिए विदेशी भूशा जादा इस्तेमाल लगी करना मैंने तो कभी-कभी देखा है पढ़े लिखे लोग कितने मुर्ख होते हैं शादी करते हैं तो टाइट और सूट पेंड के गोड़े पे चड़ते बैठ जाते हैं क्या मुर्ख लोगा गोड़े पे चड़ने के यह ड इसके स्तान पर अपना सवदेशी भूजन करना और विदेशी भेशज अवशदी भूशा सवदेशी भूशा सवदेशी DOH अगर अपने जीवन में इतना ही सूत्र आपने लागु किया कि भारतिय बने और भारतिय वस्तों का ही प्रयोग करें तो भारत की ये सब समस्याओं का समाधान होता है और भारत बहुत जल्बी सुखी समर्दोशाली स्वावलम भी देश बनता है स्वामिमानी देश बनता है ये भारत देश को ऐसा बनाना इसके लिए प्रयास करना इसी में मैं लगा हुआ हूँ आप भी इसमें लगें हम सब मिलकर देश को स्वावलम भी बनाएं समर्दोशाल चांटे की है वीडियो सीडी छेजाथ गटी की है वो यहां कोने में एक भाई है उसके पास है आप चाहें तुलें इस किसी भी सीडी पर मेरा कौपी राइट नहीं है सबको कौपी करने का कंप्लीट राइट है आप सीडी की हजारों कौपीयां बनाएं गाउं-गाउं बाट